Ji, good afternoon, a very good afternoon to all. जैसा कि आप सभी को पता है कि आज हमारे respected doctor Madhuri Patil ma'am, उन्होंने अपना पहला केस हमारी I H F family पर शेयर किया है और उसी को लेकर हम आज की ये वीसी करने वाले हैं। तो सच में मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ क्योंकि मुझे मेडिसिन का नाम भी पता है और जो माधुरी मैम ने इस वीसी के लिए, इस सेशन के लिए जो हार्ड वर्क किया है, कितने दिनों से वो प्रिपेयर कर रहे हैं, वो भी मुझे अच्छे से पता है। तो मेरा आप सभी से यही हम्बल रिक्वेस्ट है कि जब भी आ, हमारे कोई भी रिस्पेक्टेड मेंटर, ग्रुप मेंबर जब भी केस प्रेजेंट करते हैं तो आप प्लीज पार्टिसिपेट भी कीजिए, क्योंकि इसी से मोटिवेशन मिलता है। जितना ज्यादा पार्टिसिपेशन बढ़ेगा उतनी ज्यादा लर्निंग भी बढ़ेगी। तो मैं आशा करता हूं कि आप लोग पार्टिसिपेशन करेंगे, खुल के करेंगे। तो हमारी I H F family की ओर से सबसे पहले तो मैं आ, हमारे respected doctor Madhuri Patil ma'am का welcome करता हूं हमें ज्वाइन करने के लिए। Welcome ma'am, a very good afternoon ma'am.
Very much sir.
जी, तो ज्यादा समय नहीं लेते हुए आज की वीसी स्टार्ट करते हैं। तो over to you ma'am.
Thank you sir. शुरू करें सर।
Ji ma'am.
पहले तो gratitude to respected Doctor Samuel Hahnemann sir, Doctor Mohanty sir, Doctor Chandra sir and all the mentors presenting their cases on I H F group and all my lovely I H F family members. I would like to express my deep gratitude to our mentors from whom I learned so many things in last three months, from which I got confident to prescribe right simillimum and ready to present the case on this platform are none other than respected Manoj sir, respected Dilip Jani sir, respected Parveen sir. Sorry Parveen sir, आप हमेशा बोलते हो कि हम ये अप्रिसिएशन के लिए नहीं बल्कि स्टडीज और homeopathy के लिए करते हैं, ये आपका बड़प्पन है। लेकिन मैं कुछ बोलना चाहूँगी, ये आपके लिए नहीं, मेरे खुद के समाधान के लिए और कृतज्ञता व्यक्त करने के लिए बोलूँगी कि सबको बताना चाहती हूँ मैं कि I am very much blessed to have such dedicated, passionate and humble mentors जो सिर्फ देना जानते हैं। हमारी बेसिक ग्रुप की वीसी के क्वेश्चन खत्म होने तक वो बंद ही नहीं होती थी। ये तीनों लोगों ने बहुत ज़्यादा मेहनत ली हमारे ऊपर। Case taking, question framing, D D, uncommon facets of common remedies, periodic table, ऐसी कई चीज़ें हम लोगों ने सब यहाँ पे पढ़ी।
तो gratitude to these legends and all the mentors whom I learn so many things from bottom of my heart. Thank you so much sir. तो आज तो remedy crack, thank you ma'am.
Welcome ma'am.
तो आज रेमेडी तो क्रैक नहीं हुई है अपने ग्रुप में, तो तो एक रिक्वेस्ट करूंगी सबको, क्योंकि काफी मटेरियल मैंने बना के रखा है। तो जो भी आपको क्वेश्चन है तो वो क्वेश्चन प्लीज लिख के लिख के रखना, क्योंकि काफी पॉइंट्स ऐसे रहते हैं जो लिखे नहीं रहते लेकिन दिमाग में रहते। तो काफी बार क्या होता है कि लिंक जो है वो टूट जाती है और जो बताना चाहते वो रह जाता है। तो ये मेंटर्स ने ही हमको सिखाया है उनके थ्रू कि जो चीजें है वो सिर्फ दो, कुछ रखो मत अपने पास। तो जितना मैं देना दे सकती हूँ देने की ट्राई करूंगी। तो प्लीज इंटरप्ट नहीं करना है, आपके क्वेश्चन बाद में हम लोग डिस्कस कर लेंगे। बस मुझे रेसिप्रोकेशन चाहिए, जो भी मैं पूछ रही हूँ उसका फास्ट फास्ट आंसर देना है। तो चलो सीट बेल्ट बांध दो, आज हम फटाफट जाने वाले, काफी सीखना भी है और ऊपर भी जाना है। तो शुरू करूँ मैं अपना सेशन?
जी ma'am,
Thank you sir. Sir camera on करना है।
बिल्कुल आ, बिल्कुल कीजिए।
Thank you sir. Am I audible?
Ji ma'am, आपकी आवाज बिल्कुल ठीक आ रही है।
Okay. तो जैसे मैंने अपने वॉइस नोट्स में डाला है कि ये ट्वेंटी थ्री इयर्स की लेडी जो है वो मेरे पास आई है। वो सिंपल पंजाबी ड्रेस पहन के आई है, दुपट्टा भी है उसके साथ में। तो एक्चुअली मैं बीस साल से जी पी प्रैक्टिशनर हूँ। तो ये मेरे पास आई है इरेगुलर ब्लीडिंग्स के लिए। तो इसको every fifteen to twenty days के बाद ब्लीडिंग होता था, which stay for four to five days और फिर खत्म हो जाता था। तो फिर ये आई है मेरे पास, उसके हस्बैंड भी थे उसके साथ में। फिर थिंकिंग मेरे दिमाग में काफ़ी पॉसिबिलिटीज थी, तो वो पॉसिबिलिटीज कंसिडर करके मैंने पहले तो उसको बोला कि तू पहले सोनोग्राफी कर ले। एक बोलना चाहूँगी मैं, हम होम्योपैथ है लेकिन homeopathy देने के साथ साथ हमको इन्वेस्टिगेशंस भी उतनी ही जरूरी है। बहुत बार देखा है कि होम्योपैथ इन्वेस्टिगेशन नहीं करते, मेडिसिन से हो जाएगा हो जाएगा बोलते, तो this is wrong. क्योंकि काफ़ी बार क्या होता है कि काफ़ी सारी अलग अलग चीज़ें आजकल काफ़ी अलग अलग पैथोलॉजी शुरू हो गई है कि जो हमको दिखाई देती है। तो जैसे मैंने ये पेशेंट को बोला है सोनोग्राफी करके आओ, तो सोनोग्राफी करने के बाद रिपोर्ट्स में उसके PCOD दिखा। तो ये रिपोर्ट किया है हमने फोर्टीन अगस्त टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री को किया था। तो तब तो मैंने एज ए जी पी उसको इथेसिल, फिर यूट्राइन टॉनिक जो रहता है लॉर्ड्स का अपना homeopathy का मेंसोराइट, वो दे दिया। उसका थोड़ा PCOD के बारे में एक्सप्लेन करके उसको भेज दिया मैंने घर।
फिर बाद में सितंबर में जब उसका menses आया तो थोड़ा लेट आया, उस तब उसका menses जो आया वो ट्वेंटियथ सितंबर को आया। तो तब मेरे पास वो दोनों भी आए, हस्बैंड वाइफ दोनों भी आए हैं। तो अभी उनको ट्रीटमेंट लेना था infertility के लिए, क्योंकि ऑलरेडी उनके शादी को दो साल हो गए हैं। तो पहले तो हस्बैंड आया, फिर पेशेंट आया। तो उसका जो फेस था वो पूरा मास्क फेस था, उसके ऊपर कुछ भी एक्सप्रेशंस नहीं थे। तो हस्बैंड जो था वो लैकेसिस है, तो आज आप समझ सकते हो कितना एनर्जेटिक होगा। तो वो हस्बैंड आया, फिर बोला मैम लास्ट टाइम आपने जो समझाया था, जो बताया था, तो उसको अच्छा लगा। तो वो बोले कि चलो आप हम लोग मैडम से ही ट्रीटमेंट लेंगे। तो ये सब हम बातें कर रहे हैं, पेशेंट जस्ट बैठा है, सुन रहा है, इधर उधर देख रहा है। और मैंने दो तीन क्वेश्चन पूछे, बेसिक बेसिक क्वेश्चन पूछे, लेकिन हस्बैंड ही सब क्वेश्चंस के जवाब दे रहा है। तो फिर हस्बैंड को समझ में आ गया कि मैं चाहती हूँ कि वो आंसर करे, लेकिन वो नहीं कर रही है। तो फिर हस्बैंड ने इंटरप्ट किया कि इसका ऐसा ही रहता है मैडम, डरती है, शर्माती है, हर जगह किसी से बात नहीं करने का, इसकी वजह से हम ज़्यादा कहीं जाती भी नहीं है। तो अभी मैं ना इसके साथ साथ मैं आप लोगों को ये भी बता रही हूँ कि जो हम लोग बेसिक ग्रुप में सीखे ये तीन मेंटर्स से, कि कब कौन सा क्वेश्चन आपके दिमाग में आना चाहिए ताकि आप राइट डायरेक्शन में जाओ। तो मैंने अभी मेरा दिमाग शुरू हो गया, तो मैंने सोचा कि अगर ये लड़की बोल नहीं रही है, मेरी तरफ देख भी नहीं रही है, तो बाबा अनपढ़ होगी या बहुत ही ज़्यादा रिमोट एरिया से होगी, तो वो भी कॉज हो सकता है। तो फिर मैंने उसके लिए उसको पूछा question, education, what is your education? तो बोली एम एस सी। फिर मैंने बोला ठीक है एम एस सी करती है लेकिन घर में बैठी होगी। फिर मैंने बोला जॉब करती हो आप? तो बोले हाँ मैं करती हूँ, फार्मास्यूटिकल कंपनी में एक जाती हूँ। तो फिर मैंने बोला फिर वहाँ पे भी आप बातें नहीं करते हो? तो बोलती हाँ थोड़ा बहुत तो करती हूँ, बस अपना काम भला। और ये भी आंसर हस्बैंड ही दे रहा है, थोड़ा बहुत ही करती है, बस अपना काम भला अपन भले। तो फिर मैंने बोला ठीक है अभी कहीं से तो एंट्री लेना है। तो मैंने फिर पूछा फिर ड्यूटी जाती है तो घर का काम कौन करता है? तो फिर हस्बैंड, वो तो सब बराबर है, मैनेज कर लेती है, घर पे गांव में ड्यूटी कहीं भी भी गए तो इसकी कहीं भी कुछ भी कंप्लेन नहीं है, बस बात ही नहीं करती ज़्यादा। अभी मैंने यहाँ पे उनको PCOD का जो मेटाफर है वो एक्सप्लेन किया, वो हम लोग बाद में डिस्कस करने वाले आखिरी में। तो फिर हस्बैंड शुरू हो गया, गांव जाने में भी नाराज रहती है, मेरी ज्वाइंट फैमिली है, ये सबसे छोटी बहू है जो तो जो आता नहीं या नया कुछ सिखाना या मेरे मम्मी को, तो हमेशा इसे लगता रहता है कि ये कुछ ना कुछ चलता रहेगा, तो इसके चलते वो कोई कुछ बोलेगा, नाम रखेगा, तो इसलिए गांव जाने से पहले ही बोलती कि नहीं जाने का, टालने की कोशिश करती है।
फिर मैंने बोला ऐसा क्यों? तो बोले इसकी गलती पे कोई बोल दे तो इसे पसंद नहीं है। फिर मैंने बोला अगर गलती हो गई कोई बोल दिया तो फिर झगड़ा करती है? तो बोले नहीं नहीं झगड़ा नहीं करती है, गुस्सा आता है लेकिन दिखाती नहीं, बस मुझे बताती है। फिर मेरे एक अंकल है मिलिट्री में, तो उनसे तो आज तक इसने बात नहीं की। तो अब तक जो अपना पेशेंट चुप बैठा था तो तुरंत फटाक से बोल दिया उसने, नहीं नहीं ऐसे कैसे, जो क्वेश्चन वो पूछते हैं उनका मैं आंसर देती हूँ। तो अभी यहाँ पे मेरी रेमेडी ऑलमोस्ट डन हो गई है। तो कैसे डन हो गई है, इस, इसलिए मैंने सुबह मैसेज डाला था कि न्यू कमर्स ज्वाइन कीजिए, क्योंकि ये प्रॉब्लम मैंने फेस की है तो मेरे को भी मालूम है कि क्या प्रॉब्लम्स आती है, कैसे फेस करने का। तो ये मैं यहाँ से सीखी और इसलिए यहाँ पे अभी मैं केस प्रेजेंट कर पा रही हूँ। तो अब तक जो कंफर्म रूब्रिक्स आप लोग कोई बोल सकते हैं मुझे, दो तीन रूब्रिक जो कंफर्म कंफर्म आपको लग रहे लिए भी हैं आप लोगों ने? Anyone? Hello,
Hello ma'am, good evening.
हाँ बोलिए।
हाँ, ये तो काफी रिजर्व्ड है और टॉक इन डिस्पोज इन डिस्पोज्ड में है, बात नहीं करना चाहती है और अपनी किसी भी ढंग की बुराई नहीं सुन सकती।
Very good evening. Hmm hmm
या जैसे हस्बैंड ने बोला कि मेरे अंकल से भी बात नहीं कर पाती है तो तुरंत एब्रप्ट हो जाती है, तुरंत उसने जवाब दिया।
hmm hmm
सेंसिटिव टू क्रिटिसिज्म में है, मतलब ये किसी ढंग की अपनी बुराई या किसी कोई इसको सजेशन दे, आइडिया दे, इसको भी ये नहीं लेती है।
hmm very right ma'am.
और और जेस्टिंग अवर्जन में है, क्योंकि किसी ढंग का मजाक वगैरह वो पसंद नहीं करती।
Hmm
आपने भी मैसेज में डाला है कि बोलने पे वो लगा कि वो डिसलाइक करती है।
hmm hmm
और पिता की बात को वो मानती है क्योंकि इसके अंदर बहुत टिमिडिटी है, यील्डिंग है, इसलिए मानती है।
right,
और ससुराल में नए जगह आई है तो यहाँ किसी की कोई भी चीज ना आइडिया लेना चाहती है, ना किसी की सजेशन ये लेना चाहती है।
okay ठीक। तो अभी मैं कैसे गई वो आपको बोलती हूँ। तो टिमिडिटी पब्लिक अबाउट अपीयरिंग, ये तो कंफर्म था, ये सबको ठीक मंजूर है। तो दूसरा रूब्रिक था कॉन्फिडेंस वांट ऑफ कॉन्फिडेंस। क्यों? क्योंकि पढ़ी लिखी है, जॉब कर रही है, तो भी तुझ में इतना भी कॉन्फिडेंस नहीं कि डॉक्टर सिंपल क्वेश्चन वो भी उसी के लैंग्वेज में पूछ रहा है तो जवाब देना चाहिए, तो नहीं दे पा रही है। तो ये मेरा अब ये रूब्रिक आप डालो, timidity public about appearing, second confidence want of confidence, फिर तीसरा जो उसके हस्बैंड ने बोला भी काफी रूब्रिक है वो मैं बाद में बोलूंगी रेट्रो में, लेकिन जो मेरे को प्रोमिनेंट लगे या सिंपल सिंपल जो रूब्रिक लगे वही मैंने कंसिडर किए हैं। तीसरा हमने लिया क्वारलिंग एवर्जन टू। तो क्यों क्वारल नहीं करना चाहती? Because she is cowardice, तो और रिजर्व। तो अगर ये चार रूब्रिक डालते हैं, चार या पांच हम लोग, तो हम तीन रेमेडीज पे आते हैं। बोल सकते हो आप लोग कोई?
Ji, timidity public about appearing in, confidence, want of self confidence, quarrelling, aversion to और कवर्डाइस, ये चार रूब्रिक लेने पर लाइकोपोडियम, ऑरम म्यूर नेट्रोनेटम और स्टेफिसगेरिया, ये तीन।
हाँ सर, तो मेरा भी सेम यही आया था और जहां आप लोग फंसे हो वहीं पे मैं भी फंसी थी। तो मैं ये इसी में फंसी थी फंसी थी कि sensitive to opinion of others. तो जैसे मैंने ये रूब्रिक डाला तो मेरा स्टेफी आ गया आ गया। तो लेकिन स्टेफी तो मुझे नहीं लग रहा था, पढ़ी लिखी है लेकिन वो कॉन्फिडेंस वो एम्बिशंस किसी भी एंगल से मेरे को नहीं दिखी। तो अभी मेरा टाइम था कि मैं इसको अभी राइट क्वेश्चन पूछूं ताकि मेरी राइट रेमेडी आए। अभी रेमेडी तो ये तीनों में से ही है मेरी। तो फिर मैंने उसको जो क्वेश्चन पूछा था वो ऐसा था कि अभी मेरे को ठीक से आप समझ के क्वेश्चन का आंसर करो कि आप जब गांव जाते हो तो गांव जाने के बाद मदर इन लॉ या और कोई जो भी आपको बोलता है तो वो बोलने से आपको प्रॉब्लम होती है या आपको वो बोले ही ना, ऐसा कुछ मेरे बारे में कुछ गलत ओपिनियन ना रखे, इसका डर रहता है आपको। तो उसका फटाक से आंसर आ गया कि मैम मुझे डर रहता है ओपिनियन ऑफ अदर्स। तो जैसे ही हम फियर ओपिनियन ऑफ अदर्स डालते हैं तो हमारा सिंगल रेमेडी आ जाती है ऑरम मूर नेट्रोनेटम। ठीक है, तो थोड़ा अभी आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो अभी ये PCOD
आपका आवाज चला गया मैम। जी, तो
तो
जी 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 मैम।
हाँ आ गया ना सर? हाँ, तो अभी मैंने नेक्स्ट जो रूब्रिक डाला वो फियर ओपिनियन ऑफ अदर्स डाला, तो मेरा ऑरम मूर नेट्रोनेटम फाइनल एक रेमेडी आ गई।
जी
लेकिन अभी यहीं पर नहीं रुकना था, हमको आगे बढ़ना था। तो PCOD के दो टाइप रहते हैं। अभी काफी बार मेरे पास पेशेंट्स आते हैं तो कंप्लेन करते हैं कि PCOD बिफोर, अभी ये हमको पूछना रहता है बिफोर मैरिज यानी जब से तेरा मेनार्की आया वहीं से तेरे को PCOD है या आफ्टर मैरिज है। आफ्टर मैरिज के भी काफी केसेस है मेरे पास। तो अगर मैं आफ्टर मैरिज है तो आफ्टर मैरिज की आप हिस्ट्री लो, बिफोर मैरिज की है तो बिफोर मैरिज की लो। तो इसके केसेस केस में सिंस मेनार्की उसका प्रॉब्लम था, तो इसलिए अभी मैं उसके थोड़े मैके में घुस गई हूँ। तो फिर मैंने पूछा मैके में कौन स्ट्रिक्ट था आपका, तो फिर बोला कि फिर पापा। फिर मैंने बोला बात करने से डरते हो उनसे, तो बोली हाँ थोड़ा सा डरती हूँ। फिर हस्बैंड ही आंसर करने लग गए अपना। तो मेरे को चार सिस्टर है, और ये सबसे छोटी है ये, तो सबसे मैं देखता हूँ तो कंपैरेटिवली ये पापा से यही ज़्यादा बात करती है। तो फिर मैंने बोला क्यों? तो बोले मेरा लाड उतना है करते हैं वो। तो बोला क्यों, उस तुम सब बातें मानती हो उनकी? तो बोले हाँ। तो फिर मैंने क्वेश्चन पूछा पसंद ना आया तो भी? तो बोले हाँ। तो फिर इसी दौरान हस्बैंड ने दो तीन बार ऐसी, अभी उसकी वो उसका कैरेक्टर ही वैसा है तो उसने जोक्स क्रैक किए, तो मैं भी हंसी वो भी हंसा। एक्चुअली पेशेंट पे जोक नहीं था, इन जनरल जोक था, लेकिन ऐसा फील हुआ कि पेशेंट को ये सब पसंद नहीं आया। फिर मैंने बोला अभी दोनों के, अभी infertility की केस है तो infertility केस केस में दोनों का भी रैपो कैसा है वो देखना है। अभी हमने मैका देख लिया, ससुराल देख लिया, अभी दोनों का देखते हैं। तो फिर मैंने पूछा तुम्हारा झगड़ा होता है? तो बोलता है ज़्यादा नहीं मैडम, थोड़ा बहुत। अब ये जो थोड़ा बहुत बोला उसी को हमको पकड़ के आगे को क्वेश्चन बनाना रहता है। क्वेश्चन कैसे फ्रेमिंग करना है वो बोल रही हूँ मैं आप लोगों को। थोड़ा बहुत मतलब, तो बोले इसका मतलब सब ठीक है मैम, काम करती है, कुछ कहीं पे प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन ये मैं ठहरा ऐसा मजा किया, इसे वो पसंद नहीं बिल्कुल भी। लाइटली लेना है तो ये सब दिल पे ले लेती है, इसको गुस्सा आ जाता है। तो यहाँ पे मेडिसिन अपना ऑलरेडी डन हो गया था। फिर ये थोड़ा सा जब हम आगे बढ़े तो कंफर्म कंफर्म होते गए रेमेडीज। तो पहले जो लिए था हमने कि रिजर्व भी थी, फिर बाद में सेंसिटिव टू रेप्रीमेंट्स था, और ये जो बोला गया उसने कि अब तक हस्बैंड जब जवाब नहीं दे रही थी, लेकिन जब हस्बैंड ने बोला कि अंकल का जवाब नहीं देती, तब जो बोली तो उसको लिए ले सकते हैं हम लोग सेंसोरियस मीन्स फॉल्ट फाइंडर। अब तक वो चुप थी, लेकिन जैसे ही उसका थोड़ी बहुत गलती निकाली तो उसने तुरंत उसको जवाब दिया, दे दिया। फिर पापा स्ट्रिक्ट थे तो यहाँ पे एलिमेंट्स फ्रॉम डोमिनेशन ले सकते हैं हम लोग। फिर ये जो था कि उसको मजाक बिल्कुल पसंद पसंद नहीं है, तो ये जेस्टिंग जोक कैनॉट टेक और फियर ओपिनियन ऑफ अदर है। तो अभी इसके बाद में मैं फटाफट सिटी क्यू पूछ रही हूँ पेशेंट को, छह सिटी क्यू पूछे हैं मैंने, और छह सिटी क्यू के फटाफट उसने आंसर हाँ बोले। तो अभी मैं सिटी क्यू पूछूंगी, आप लोगों को रूब्रिक बताने हैं। तो पहला सिटी क्यू है, पापा खुश रखने के लिए बात मानती हो पापा की, आपको पसंद ना हो फिर भी मानती हो, तो उसका आंसर था हाँ। तो क्या लेंगे यहाँ पे? Hello,
Building.
Desire to please.
Taking things against her intention.
Building में
पापा को उसके
Pleasing desire to please.
Yield करे।
उसको this is pleasing लिया है आप लोगों ने ये rubric, pleasing desire to please. Okay. फिर सेकंड सेकंड क्वेश्चन उसको पूछा मैंने, रोना आया तो सबके सामने रो देती हूँ या अकेले में जाके रोती हो? तो बोले अकेले में। This is
Alone.
Dignified.
No,
Dignified.
Weeping alone.
very good, weeping alone when.
Weeping alone.
तीसरा था इधर थोड़ा सा मजाक, उधर लगे इसके नाक पे गुस्सा आ जाता है क्या, तो इसका आप लोगों ने लिया है जेस्टिंग एवर्जन टू, लेकिन ये है जेस्टिंग जोक कैनॉट टेक। ये क्यों है ये मैं आगे आपको जर्नी जब लेंगे उसमें बताऊंगी। फोर्थ रूब्रिक, अच्छा कुछ भी तुमसे गड़बड़ हो जाती है, कोई तुमको बोलता है तो तू सामने वाले को दोष देती है या खुद को दोष देती है? तो पेशेंट ने बोला खुद को दोष दे, दोष देती हूँ। This is
Reproach himself.
very good, reproaching oneself. मतलब इतना सिंपल सिंपल रहता है हम लोग जब पढ़ने लगते हैं। अभी आपको लग रहा है ये रेयर रेमेडी, लेकिन सब रूब्रिक आप ही बोल रहे हो, ये सब रूब्रिक ऑलमोस्ट आप लोगों ने लिए भी थे। अभी फिफ्थ जो पूछा मैंने उसको, तो तुम्हारा काम एकदम साफ सुथरा रहता है क्या? कोई तेरे घर में आए तेरा कुछ साफ सफाई करे तो तुझे बिल्कुल पसंद नहीं? तो बोले नहीं। तो ये this is
Fastidious.
hello yes yes ma'am, this is fastidious.
Fastidious.
और सिक्स्थ मेरा सिटी क्यों था, गांव इसलिए जाना नहीं है क्या तुमको कि तुमको ऐसा लगता है कि गांव की जो औरतें हैं वो हमेशा तुम्हारे बारे में कुछ खुसफुस करती रहती है, ऐसा तुमको हमेशा लगता है ना? एकदम मैंने कॉन्फिडेंटली पूछ रही हूँ और ये क्वेश्चन जो पेशेंट को, तो बोली हाँ मैम आपको कैसे मालूम? तो this is suspicious talking about her people because she has a fear of opinion. तो जैसे मैं ये क्वेश्चन पूछी उसने फटाफट हाँ हाँ आंसर दे दिए। वैसे उसका हस्बैंड तो एकदम इतना चाम हो गया, बोलता मैम आपको ज्योतिष पता है क्या, आप इतना सब मेरे वाइफ के बारे में मेरे को मालूम नहीं, उससे ज्यादा तो आप बोल रहे हो। तो मैंने बोला नहीं बाबा ज्योतिष तो नहीं जानती मैं, लेकिन homeopathy जानती हूँ। तो इसको मैंने दिया था Aurum Muriiaticum Natronatum. ये जो है ये ऑरम म्यूराइटिक और नेट्रम ये तीनों का कॉम्बिनेशन है जो हमको सर ने, प्रवीण सर ने वेबिनार में सिखाया था। तो तब ये सीखा हुआ था, पेशेंट भी आया और मैंने ट्राई भी किया। तो आपने रिजल्ट्स भी देखे हैं कि जो मैंने सोनोग्राफी के फोटोज डाले हैं तो वो कैसे दिया मैंने वो भी बोल देती हूँ आपको। तो फोर्टीन अगस्त को मेरे पास आया जब सोनोग्राफी लेके पेशेंट, तो उसमें आपने देखा होगा कि मल्टीपल फॉलिकल है, बहुत ज़्यादा फॉलिकल है। फिर उसका एंडोमेट्रियम जो है ये हाइपरप्लाजिया था, ऑलमोस्ट चौदह पॉइंट एक मिलीमीटर का जो उसका एंडोमेट्रियम थिकनेस बढ़ गया था और मल्टीपल नेबोथियन cysts थे उसमें। तो तब तो मैंने ऐसे ही मेडिसिन दिया था। बाद में जब ट्वेंटी सितंबर को आई तो तब मैंने पेशेंट को दिया है ऑरम मूर नेट। अभी मैं ऑरम मूर नेट नहीं बोलूँगी, ए एम एन बोलूँगी शॉर्ट में। तो A M N one M दिया था मैंने, तो ये फाइव डेज के लिए दिया था रात को लेने के लिए वाटर डोज। और दिन फिर उसके बाद में मैंने उसको फिर सिर्फ वीकली एक बार रिपीट करने को बोला था, पर वीक लेना है तुमको। तो ये लेने के बाद उसका फिर ट्वेंटी थर्ड अगस्त को, सॉरी अक्टूबर को menses आ गया है। फिर मेरे पास पेशेंट आया है, फिर मैंने उसको ये मेडिसिन देके दे रखा है। और थर्ड नवंबर को फॉलिकुलर स्टडी करने के हिसाब से मैंने उसको इलेवेंथ डे को भेजा है।
तो उसका जो है रिपोर्ट आपने देखा कि एब्सोल्युटली नॉर्मल आया है, उसका ओवरीज का साइज, यूट्रस का साइज, एंडोमेट्रियल थिकनेस भी सेवन पॉइंट एट और डोमिनेंट फॉलिकल भी दिख रहा है उसमें, मतलब आगे जाके उसमें डोमिनेंट फॉलिकल हो जाएगा तो वो कंसीव भी हो जाएगा। तो ये सब था अपना रेमेडी। अभी थोड़ा सा इसके साथ में थोड़ा एडिशनल आपको बोनस भी ये दे देती हूँ कि जो, जो लोग समझे नहीं है what is charmed of Lachesis, तो ये पेशेंट मेरे से कैसे चार्म हो गया था लैकेसिस, उसका हस्बैंड। अभी मैं जब फॉलिकुलर स्टडी करती हूँ तो फॉलिक पेशेंट आता है, डेली आना पड़ता है या अल्टरनेट डे, जैसे मैं उनको सजेस्ट करती हूँ। तो जैसे मैं देखती हूँ वेटिंग में पेशेंट बैठा है तो मैं उसको अंदर बुला लेती हूँ, क्योंकि इतना देर उनको क्यों वेट कराना ना, तो फिर मैं बुला लेती हूँ। तो बुला लेने के बाद क्या होता है, ऑलरेडी अंदर पेशेंट बैठे रहते हैं, तो सिर्फ वो वाइफ आ जाती है, रिपोर्ट दिखा देती है, मैं उसको सजेशन दे के चली जाती है। तो ऐसा दो तीन बार हुआ, इसको बेचारे को अंदर आने को ही चांस नहीं मिला। तो फिर क्या हो गया, एक दिन वो घुस ही गया अंदर, फिर बोलता है मैम एक रिक्वेस्ट करूँ क्या आपसे? मैंने बोला बोलो। तो बोले अगर आपको फीस लेना है ना कंसल्टिंग तो लिया करो, लेकिन हमको अंदर लिया करो। बोले पाँच मिनट में आपसे बात किया ना तो बहुत अच्छा लगता है हमको, और आपके पास आने के बाद से इसमें भी काफ़ी चेंजेस आ गए, अभी ये चिढ़ती भी नहीं है, कुछ नहीं है, तो इसलिए हम चाहते कि आपसे बात करें। तो this is delusion charm cannot break the spell of Lachesis. तो ये आपको बोनस। तो अभी ये मेडिसिन अपना जो केस था वो खत्म हो गया है, तो हम लोग जो है अभी उसका जर्नी शुरू करेंगे। तो जर्नी भी जो है वो मैंने बहुत सिंपल तरीके से लिखने की कोशिश की है ताकि आप लोगों को समझ सके। तो अभी क्या होता था ना, मैं अभी यहाँ पे तो तीन महीने से हूँ, लेकिन पहले बहुत जगह पे सीखी हूँ अलग अलग, तो मैं ये जर्नी से बहुत फैसिनेटेड होती थी। तो वो नहीं होना है, ये सिर्फ अपने को पढ़ने के लिए है। तो मैं जो पढ़ रही हूँ अभी वो थोड़ा एकदम आराम आराम से सुनो, ताकि आखिरी में हम लोग जो जिस्ट करेंगे वो आपको एकदम समझ में आ रहा है। तो यहाँ तक किसी को कुछ प्रॉब्लम है कि वो एक बार बोल दो, जो मैं बोली वो सब समझ में आया आप लोगों को? है, हेलो,
मैम एक क्वेश्चन पूछ सकती क्या?
हाँ बोलो ना मैम।
हाँ, एब्रप्ट और सेंसोरियस में डिफरेंस मैं पूछ रही।
एब्रप्ट तो वो एब्रप्ट मुझे भी फील होना चाहिए ना मैडम। वहां पे वो सिर्फ उसके हस्बैंड को इंटरप्ट कर रही है, सेंसोरियस मतलब फॉल्ट फाइंडर रहता है ये, तो क्यों है वो आगे हम लोग देखेंगे मैडम अभी ये जर्नी में ये ऐसा क्यों रहता है, तो वो आप समझ जाओगे तो आप बराबर कोरिलेट पाओगे हर चीज। ठीक है,
Okay ma'am.
चलो, thank you. तो journey is a tool to understand or remember the particular remedy and not always or hundred percent useful while prescribing the remedy, because in homeopathy we believe in individualization. Then how could be the two persons or patient will be alike? This all is my personal opinion, or you can say the experiences while studying the mind method. So every time we have to see the action and reaction, that is I P R conflicts, how patient adapted to particular I P R behavior, and these conflicts between I P R is our bread and butter, because these only gives us a patient as well as helps us to reach the particular remedy. ठीक है? So while describing this remedy, I have tried to describe why behind the rubric. We have one rubric with a different remedies, and each remedy has its own why. If we understand it, we can prescribe it very well, and we can, or we can do the D D very well. So previously I used to have one query, how could be contrary rubrics in one remedy, that is fearful, fearless, or cowardice, or no danger, no sense of danger, या एक ही remedy में wealth भी है, poor भी है. So later I understand that it's according to the stage or facet in which he come to us. So let's start with the journey of A M N. तो ये ऑरम मूर और नेट का जो है वो मैं आपको आखिरी में बोलूंगी कि कैसा है, तो आप बराबर कोरिलेट पाऊँ कर पाओगे। तो this is none other than broken gold. जब हम Aurum met, simple Aurum met की बात करते हैं तो ये चौबीस कैरेट सोना है, लेकिन यहाँ पे क्या हो गया, उसमें इम्प्योरिटी ऐड हो गई, जैसे बाईस कैरेट हो गया है। तो इसकी जो क्वालिटीज है वो भी थोड़ी डिफर करेंगी और जो मेन क्वालिटीज है गोल्ड की वो भी उसमें कैरी ऑन होगी। कैसे वो समझते हैं अभी हम लोग। अगर इसका मेन अगर एट्रीब्यूट्स देखने जाए हम लोग तो that is mildness, affectionate, yielding. अपना पेशेंट भी यील्डिंग था, माइल्ड था, अफेक्शनेट भी था। Then sentimental, fastidious and industrious. तो अभी शुरुआत से शुरू कहाँ करना है हमको, एलिमेंट्स फ्रॉम। तो ये जो ए एम एन है ये है elements from long history of excessive domination children in. अभी लॉन्ग हिस्ट्री में काफी कम रेमेडीज है, मतलब हम लोग समझ सकते हैं कि लॉन्ग हिस्ट्री कब आती है। अभी आप लोगों में से हम तो सभी ऑलमोस्ट पेरेंट्स ही है, तो आपको समझ सकते हो कि अगर हमारे बच्चे कुछ ऐसा करते हैं तो कब हम एक शस्त्र उठाते हैं। जब हमको लगे कि पानी सर से ऊपर जा रहा है तभी हम लोग ये चीज करेंगे ना, लॉन्ग डोमिनेशन का। तो क्यों होता है अभी इसका वाई समझेंगे हम लोग, क्यों ऐसा है ये। तो एक तो ये ईगोटिज्म में है, जो आप काफी लोग इसलिए प्लेटिना पे चले गए थे। डिक्टेटोरियल है, मेरी ही सुनो, हॉटी है, मैंने ये किया मैंने वो किया, I am something. Then ardent है, बोस्टर है, हिडलेस है, किसी की सुनना नहीं है इसको। सेल्फिश है, ग्रीड क्यूपिडिटी में है, जेलेसी में है, एनवी में है, इनजस्टिस कांट सपोर्ट में है। Then improvident है। इम्प्रोविडेंट मन मतलब जिसको फ्यूचर के बारे में कहाँ इन्वेस्ट करना है इमोशनली या मनी मैटर या मॉरली, ये उसको समझ नहीं रहती, समझ नहीं रहती या वो समझना ही नहीं चाहता, बस करना है। तो ऐसा ये बंदा अगर है। और दूसरा ये है कि abusive children insulting the parents. और लास्ट जो सिंगल सॉरी इसमें दो तीन ही रेमेडीज है। Temerity to get a kick, मतलब क्या है टेमेरिटी, मतलब नड़ जाना, अननेसेसरी नड़ जाना है किसी को भी, एक्सेस बोल्डनेस दिखाना है, कॉन्फिडेंस दिखाना है। To get a kick, kick means what, feeling of great pleasure और एक्साइटमेंट और एंजॉयमेंट। तो जब ये बंदा इतना सारा गड़बड़ करने वाला है, डेढ़ शाना है, तो उसको ऑब्वियसली तो पेरेंट्स डोमिनेट करेंगे ना। तो ये फैसेट तो अपने रेमेडी में इतना नहीं था, लेकिन ये फैसेट में भी आपके पास ये रेमेडी आ सकती है। तो इसलिए मैंने ये थोड़ा थोड़ा अलग करके रखा है, तो क्योंकि कौन से भी फैसेट में हमारे पास पेशेंट आ सकता है। अगर मेरे में ये पेशेंट में इतना ज्यादा ईगो भरा पड़ा है, इतना खुद को शाना समझ रहा है, तो आप सोचो कि वो jesting joke cannot take a, तो जोक थोड़ा सा भी उसको पसंद नहीं आएगा। इसलिए मैं फील भी कर सकी मेरे ओ पी डी में कि थोड़ा भी वो बोल रहा है तो इसको वो बिल्कुल ही पसंद नहीं आ रहा है। वर्जन की तो बात दूर की है, उसको वो लेना ही नहीं है, इतना ज्यादा उसका ईगो है कि वो एक्सेप्ट ही नहीं कर पाती। अभी इतना जो डेढ़ शाना आदमी है तो उसका थोड़ा भी ऊंची आवाज किसी से भी सुनो, घर वालों से या नौकरों से, तो वो कैसे सह पाएगा। तो इसलिए जाता है elements from indignation, mortification, scorning. Scorning मतलब एकदम तिरस्कृत तरह से उससे बात करना। ऑनर वुंडेड, अभी उसको ऑनर लगता है, ऑरम है तो ऑनर आएगा ही, तो थोड़ा भी अगर कुछ बोलते हैं तो उसको वो फील हो जाता है। फिर सेंसिटिव टू रेप्रिमेंट्स है, सेंसिटिव टू रूडनेस है, सेंसिटिव टू नॉइज है। तो हमारी जो रेपेटरी है, अगर रेपेटरी अभी धीरे धीरे आप समझोगे तो रेपेटरी में जो भी वर्ड्स यूज किए गए हैं वो मेटाफिजिकल मीनिंग्स है। तो what is noise? Noise आप सिंपल लेमैन की तरह सोचेंगे तो नॉइज जो हम हमारे कानों को अच्छी नहीं लगती है। तो अभी देखो ये ए एम एन जो है इसके कान को क्या अच्छा नहीं लगेगा, अगर ईगो इतना भरा पड़ा है उसमें, तो ऑब्वियसली जब कोई रिप्रीमेंट करेगा, रूडली बात करेगा या उसको कुछ रोकेगा टोकेगा तो नेचुरली उसको नॉइज लगेगा। अपने पेशेंट को भी शायद वो उसका मदर इन लॉ का एडवाइस वगैरह नॉइज लगता होगा, इसलिए उसको वो जाना ही नहीं था उसको वहां पे।
फिर horrible things, sad stories affect her profoundly. और फिर elements from death of loved ones, parents और friends of a of a mother. तो इस ये जो है ये एलिमेंट्स सिंगल रेमेडी रूब्रिक है। तो जो भी है अपना ये ए एम एन का हिस्ट्री जो है, जो ज्योग्राफी है, वो सब मदर के इर्द गिर्द रिवॉल्व होता रहता है। और दूसरा जो एलिमेंट्स है, elements from discord between friends ones और पेरेंट्स वंस। तो फ्रेंड्स भी जो इसके इतने क्लोज है, जो मदर फिगर जैसे रहते हैं, तो उनसे भी उसको प्रॉब्लम होती है। Then elements from friendship deceived. तो पहले हम लोग वर्ड समझेंगे what is mother. अभी ये मैंने इस तरह से बनाया है कि जो न्यू कमर भी है वो भी समझ में आए, तो प्लीज बेयर विथ मी। तो we will understand the word mother. तो what is mother? अभी हमारी जो मम्मी है सिर्फ हमको ग्रोथ में नहीं हेल्प करती है, नर्चर करती है। नर्चर में दो चीजें आती है, एक आता है ग्रोथ, दूसरा आता है development in all sense, physical, mental, emotional, सब जगह पे हमारे हमको पहले हमारे दिमाग में मम्मी आती है। तो ये this is mother who gives us unconditional and pure love. तो जब ये ऐसा मदर फिगर इसके लाइफ में एब्सेंट होता है या उसकी डेथ हो जाती है, तो इसके जो प्रॉब्लम्स है वो शुरू हो जाते हैं। वो कैसे? अभी जो मैंने जैसे इसमें जो ऐसे लिखे है, दिस में भी ये पॉसिबिलिटी, ये पॉसिबिलिटी, ये पॉसिबिलिटी हो सकती है, तो these are not hypothesis. तो ये आपको आपके ओ पी डी में मिलने की चीजें हैं कि कई बार अभी मैंने गूगल की जो आ, कोई केसेस थी या मैंने जिस डॉक्टर लोगों की केसेस पढ़ी थी उसमें से मैंने ये लिखा है, तो ये आपके लिए बहुत यूजफुल रहेगा। तो अभी यहाँ पे मदर फिगर, नर्चरिंग फिगर जो है वो एक्चुअली डाई होती है या मेटाफोरिकली होती है। तो मेटाफोरिक मतलब कैसे कि होके भी वो ना होने के समान है। तो अभी कैसे, अगर एक आधे की मम्मी जो है बहुत ज्यादा डोमिनेटिंग, डिक्टेटोरियल है, ज्यादा डोमिनेट करती है, तो फिर वो छोटा बच्चा रहता है, उसके दिमाग में क्या होता है कि अरे दूसरों की मम्मी कितनी अच्छी है, मेरी मम्मी तो होके भी ना होके समान है। या फिर वो करियर ओरिएंटेड वुमन है उसकी मम्मी, जो उसके लिए अवेलेबल नहीं है, तो वो वहां भी वो सोच सकता है कि ना होके भी ना होके मैं बराबर है मेरी मम्मी। तो यहाँ पे जो अपना पेशेंट था, इसका मैंने रेट्रो में फिर पूछा था, मैंने बोला मेडिसिन तो वर्क कर गया, लेकिन ये मदर का जो मैटर है वो अपने पेशेंट में नहीं मिला। तो फिर मैंने उसको बाद में जो आई फॉलिकुलर का लेके, तब मैंने उसको एक दिन बिठाया और पूछा, मैंने बोला आपका मम्मी के साथ रिलेशन कैसा है? तो बोले वो तो अच्छा है मैडम। तो मैंने बोला अच्छा मतलब? तो बोले अच्छा है मतलब अच्छा है। तो मैंने बोला ऐसा नहीं, तुम बराबर सोच के बताओ, जब तुम छोटी थी तो क्या प्रॉब्लम था? तो बोले कैसा है ना मैडम, मेरे हम चार बहनें थी, फिर बाद में भाई हो गया, बहनें मेरे से काफी बड़ी थी, तो बोले उनका फिर शादी, डिलीवरीज, ये सब चीजें होती थी, भाई को भी ज्यादा फोकस मिलता था। तो फिर मुझे मम्मी का बहुत गुस्सा आता था कि मेरे को लगता था कैसी मम्मी यार, मेरे पे ध्यान ही नहीं देती है कि मैं मैं जो बोलती हूँ उसको कुछ मैटर ही नहीं करती है। तो फिर बोल मैंने बोला ठीक है। तो ये यहाँ पे उस तो उसको मैंने फिर बोला कि अच्छा तो आपको फिर मम्मी का बहुत गुस्सा आता था, ऐसा लगता था कि ये होके भी ना होके मेरे लिए बराबर है। तो बोले हाँ मैम बराबर यही दिमाग में आता था, लेकिन अभी मैं जब बड़ी हो गई थोड़ा बहुत समझ आ गया तो वो गुस्सा अभी मेरे दिमाग में इतना नहीं रहा। मतलब अपना एलिमेंट्स जो है वो वहां से शुरू हुआ था, इसलिए पेशेंट को अभी PCOD दिख रहा है। मतलब कहाँ से गाड़ी कहाँ जाती है ये अपने को पढ़ना है। या कोई केसेस में ऐसा भी रहता है कि उसका मदर इन लॉ के साथ भी बहुत अच्छा रिलेशन है, तो मदर इन लॉ उसके लिए मदर फिगर है, या फिर ग्रैंड पेरेंट्स है तो मम्मी पापा बाहर जा रहे हैं तो ग्रैंड पेरेंट्स से भी उसको उतना ज़्यादा प्यार मिल रहा है, अगर वो एब्सेंट हो जाए या उनकी डेथ हो जाए तो वहां से भी इसको एलिमेंट्स हो सकते हैं। तो इन कोई केसेस में ऐसा भी हो सकता है कि इवन एक आधे के लिए उसका हस्बैंड या एक आधे के लिए उसकी वाइफ भी मदर फिगर हो सकती है कि मुझे वहां से नहीं प्यार मिला लेकिन यहाँ से मिल रहा है, तो वो भी अगर एब्सेंट हो तो भी इसको प्रॉब्लम हो सकती है। तो ये जो इनसिक्योरिटी है, वुंडेड है, क्लोज्ड हो जाता है इसके बाद में ये सब कि, या फ्रेंड भी हो सकता है किसी के लाइफ में कि जो फ्रेंड पे मैं बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट थी लेकिन अभी वो फ्रेंड मेरी लाइफ में नहीं रहा है, तो वहाँ से अगर ये ऐसी कुछ चीज़ें होती है तो फिर उसका प्रॉब्लम शुरू हो जाता है। तो फिर वहाँ से उसको इनसिक्योरिटी फील होने लगती है, वुंडेड लगने लगता है, क्लोज्ड हो जाता है, become lifeless, meaningless and everything revolves around the mother. तो इसके लिए अपने पास एक रूब्रिक है, delusion dead mother is his. तो इसमें तीन ही रेमेडीज आती है, एनाकार्डियम है, ए एम एन है, लैकेसिस है और नेट्रम्योर है, सॉरी चार रेमेडीज है। और दूसरा इसके साथ में हम डेल्यूजन ले सकते हैं, delusion neglected he or she is neglect. तो यहाँ पे हम थोड़ा सा रेमेडीज का भी डी डी कर लेते हैं साथ के साथ कि ऐसा अगर आपके पास पेशेंट आता है तो आप कैसे डिफ्रेंशिएट करोगे। तो अगर एनाकार्डियम पेशेंट आता है तो एनाकार्डियम का जो रहता है कि उसकी जो माँ है या जो भी है उसके लाइफ में ऐसी फिगर, तो वो ऐसे उसको प्रिंसिपल सिखाती रहती है कि ऐसा करना चाहिए वैसे करना चाहिए, और जब उसको लगता है कि जो मुझे पढ़ा रहा है वही ये प्रिंसिपल फॉलो नहीं कर रहा है, तो फिर प्रॉब्लम क्या होती है, उसको आइडेंटिटी क्राइसिस शुरू हो जाने लगते हैं। फिर बोलता है अरे क्या काम की है ये माँ, मेरे को पढ़ाती है ऐसी करने का वैसे करने का और खुद ही नहीं फॉलो करती, तो क्या काम की है मम्मी, तो इससे तो मेरे को काफी प्रॉब्लम्स हो जाएगी। तो ये एनाकार्डियम है। लैकेसिस जो है वो पहले बहुत अम्यूजमेंट में रहता है, तो अब तक तो वो बहुत केयरफुल भी रहता है उसके मदर फिगर के लिए, लेकिन जब उसको लग, उसका ईगो हर्ट हो जाता है या वो रॉन्ग सफर्ड में जाता है तो फिर वो हेट्रेड एंड रिवेंजफुल होने के बाद delusion dead mother is his में चला जाता है।
और नेट्रम्यूर का जो है वो डिग्निटी जब हर्ट हो जाती है पेशेंट की, या एलिमेंट्स फ्रॉम सेक्सुअली अब्यूज हो जाता है, मतलब भाई का उसका या किसी साथ किसी के साथ अगर उसको कंपेयर किया जाए और उसके निगेटिव पॉइंट दिखाया जाए, उसका रिचेडनेस दिखाया जाए, या फिर बिट्रेटेड का फीलिंग उसके पास आए, फिर बिट्रेटेड हम लोग पास वाले से होते हैं, तो ऐसा जब होता है तब ये नेट्रम्यूर ये डिल्यूजन में जाता है। तो अभी अपना जो पेशेंट है ए एम एन, ये इमोशनली एब्सेंट है। इसके लिए इसका प्रॉब्लम क्या है, इसका वाई क्या है कि इमोशनली उसके लिए मदर फिगर जो है वो एब्सेंट है। तो जब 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 मुझे जरूरत थी तब मेरी मदर मेरे पास नहीं थी, तो इसलिए ये इसका उसको लगता है कि मेरा ऑनर जो है वो चला गया, मेरी मम्मी स्ट्रिक्ट थी या डोमिनेट करने वाली थी, या ऐसा जो भी मैंने ऊपर के जो रीजंस बताए उसमें अगर आता है तो फिर अपना जो ऑरम मूर नेट है ये बंदा जो है वो चला जाता है, delusion dead mother is his. ठीक है, फिर अभी अभी इतना तो गड़बड़ हो गया उसके लाइफ में, मदर फिगर भी चला गया है, लेकिन हमने जो फर्स्ट टाइम देखा है उसका मेन एट्रीब्यूट्स, जो इतना ईगो वाला बंदा है, तो आपको लगता है इतना ईगो वाला बंदा चुप बैठेगा, या जो प्यार मुझे नहीं, या यहाँ पे डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं, सेम वाई उसके हो सकते हैं आगे बढ़ने के। तो ये ईगो वाला बंदा है तो ये चुप तो बैठेगा नहीं, हार मानेगा नहीं, अब तो करेगा जो किसी ने नहीं किया है। तो उसको दिमाग में आता है मैं ऐसा कुछ करके दिखाऊंगा कि किसी ने किया, चलो कुछ तूफानी करते हैं। या तो फिर ये उसके दिमाग में आएगा कि यार मुझे नहीं मिला मेरी मम्मी का प्यार, तो फिर मैं ऐसे किसी को जिसको प्यार नहीं मिल रहा है उसके लाइफ में मैं उस वो प्यार भर दूं। कैसे रहता है हमारे आजू बाजू का जो I P R है या सिचुएशन है उसके हिसाब से हम लोग अडाप्ट होते हैं। तो हर एक का वहाँ अलग हो सकता है। तो कोई ईगो के लिए करेगा, तो कोई मुझे प्यार नहीं मिला किसी को मिले इसलिए करेगा। ठीक है, तो अभी ये चला जाता है एलिमेंट्स फ्रॉम अनयूजुअल रिस्पॉन्सिबिलिटी, इसमें भी सिंगल ए एम एन है। तो हम पहले समझेंगे what is unusual, फिर समझेंगे रिस्पॉन्सिबिलिटी। तो what is unusual? Unusual means unexpected, uncommon, extraordinary, जो कोई नहीं कर सकता। सादे सिंपल लैंग्वेज में मैं अगर आपको समझाऊं तो मेरी कैपेसिटी है टेन के जी उठाने की और मैंने उठा लिया सौ किलो, तो सोचो क्या होगा। तो रिस्पॉन्सिबिलिटी मतलब जो ली जाती है, हम खुद से लेते हैं, उसमें हमको फ्रीडम नहीं रहता, ट्वेंटी फोर बाय सेवन हम उसमें इन्वॉल्व रहते हैं, उसके लिए कोई सैलरी कुछ नहीं मिलता है। और एक अनयूजुअल फैसेट इसमें हमको दिखने को मिलेगा ए एम एन में, प्रिकॉसिटी ऑफ चिल्ड्रन, मतलब जो नॉर्मली हम लोग देखते हैं वो चीज इसमें नहीं दिखती है। तो प्रिकॉसिटी मतलब स्मार्टनेस अचीव्ड अर्लियर, वो इसमें दिखेगा। This is unusual in this case. Then सीरियस, तो अपना जो मैंने डिस्क्राइब किया था कि अपना पेशेंट जो आया तो इसका जो फेस था वो एकदम मास्क फेस था, तो वहां पे भी अपन रेट्रो में ये सीरियस रूब्रिक लगा सकते हैं, ना प्यार है ना डर है ना कुछ है उसको, तो this is mask face, we can take serious. Then serious children, children में हमने सीरियस बहुत रेयरली दिखते हैं, तो ये भी अनयूजुअल फैसेट अपने को ये एम एन में इसका मिलेगा। Then playing aversion to play children in, same thing, हमने अभी बहुत ना खेले तो हमको वो अलग लगेगा ना, सेम इसका भी रहता है, खेले बच्चे तो that is common, लेकिन ये जो है इसका ये अनकॉमन फैसेट हो जाता है। तो फिर ये चला जाता है elements from unusual responsibility, elements from responsibility, तो क्यों लेता है वो भी देखा हमने। तो इसका और रीजन ये भी हो सकते हैं, ये इम्प्रोविडेंट है, वो आगे पीछे के कुछ सोचता नहीं, बस कर दिखाना है आउट ऑफ ईगो, या इसको फियर ऑफ ओपिनियन है, फियर ऑफ रिजेक्शन है, या तो मुझे प्यार नहीं मिला तो मैं किसी को दूं, इसलिए ये लव रॉन्ग पर्सन में भी चला जाता है, मैंने बहुत सहा है अब इन्हें नहीं सहने दूंगा। तो ये है एंजाइटी फैमिली अबाउट और एंजाइटी अदर्स अबाउट। तो अभी भाई ने क्या कर लिया कि पापा की डेथ हो गई, अभी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेता भी है या उस पर डाली भी जा सकती है आउट ऑफ सिचुएशन। तो इसमें समझो पेरेंट्स की डेथ हो गई, पापा की, मम्मी की, तीन चार छोटे भाई बहन है, ये भी बहुत छोटा है दस साल का, फिर भी इसने ये सब रिस्पॉन्सिबिलिटी उठा ली है और चल पड़ा है। रिलेटिव्स है लेकिन नहीं, मैं करूंगा, मैं संभालूंगा, ईगो है इसका, ले ली। या तो फिर एडॉप्टिंग हैंडीकैप चिल्ड्रन और मेंटली रिटार्डेड चिल्ड्रन, करना है मुझे, बस दिखाना है पब्लिक को मैं कर सकता हूँ। अभी सोचो आप, मेरी दस किलो की कैपेसिटी में मैंने सौ किलो उठा लिया तो पंगा तो होना ही है मेरी लाइफ में। तो कहानी अभी ऐसे आगे बढ़ेगी इसकी। तो वो रिश्तेदार जो है अभी ये तो पूरा नहीं कर पाएगा, तो रिश्तेदारों से उसको ताने सुनने पड़ेंगे, बातें उनकी चुभने लगेगी। तो this is elements from scorn being, mortification, पानी पानी हो जाएगा उसका दिल ये सुन के, इंडिग्नेशन, ऑनर वुंडेड। तो ये अंदर से पानी पानी क्यों होता है? क्योंकि इसमें ऑरम एलिमेंट्स है। तो aurum element stands for of anxiety conscience में है ये। तो नेचुरली जो है, अभी आप लोग बोलो मुझे, ऑरम में मेट में जब उसको लगता है कि मेरे से गलती हो गई तो उसका एडाप्टेशन क्या होता है? एनीवन? मैं नहीं कर पाया, मैं फेल हो गया हूँ। हेलो, हाँ ma'am,
Reproaching himself.
Suicide करना चाहता है।
वेरी वेरी Suicide है मैडम, लेकिन ये बहुत आगे की बात है, अभी हम थोड़ा पीछे है।
Suicidal.
तो इसमें उसको वो क्या करने लग जाएगा, रिप्रोचिंग हिमसेल्फ।
जी।
तो उसके जो भी डिल्यूजन है वो रिलेटेड टू रिप्रोचिंग हिमसेल्फ में है। तो वो क्या है मैं पढ़ती हूँ, आप सुनो।
Delusion he has wrong done wrong, मेरी ही गलती है, मैंने ही गलती कर दी, ये सब इसका ईगो बोलता है actually. Delusion fail everything will, delusion succeed he does everything wrong, delusion insulted he is, delusion forsaken is, delusion has lost the friend's affection, delusion neglected he has neglected his duty. सब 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 खुद को कोसने का कार्यक्रम शुरू हो गया अभी यहाँ। तो और मेरा ये मानना है कि जब मैं मैं नहीं, ये पेशेंट जब डेल्यूजन निग्लेक्टेड में जाता है, जब ये मेरे को लगता है कि ये मेरे से नहीं हो पा रहा है यार, मैं फेल्योर हो रही हूँ, तो मैं क्या करती हूँ, डबल से कोशिश करती हूँ। जो चीज़ मुझे थोड़ा करना था वो मैं बहुत ज़्यादा करने की कोशिश करती हूँ जब ये निग्लेक्टेड फीलिंग आने लगता है। तो जैसे ये निग्लेक्टेड फीलिंग इसमें आने लगता है तो इसका इंटरनल रेस्टलेसनेस है वो बहुत बढ़ जाने लगता है। ये भी रूब्रिक है अपने पास, इंटरनल रेस्टलेसनेस। और ये रिजर्व्ड है, रिजर्व्ड है तो फीलिंग तो ओपन नहीं करेगा, औरम है भाई कैसे बताऊं, मैं मैं ही गुनेगार हूँ, तो खुद अंदर ही अंदर घुटेगा। तो ये ऐसा सेंटिमेंटल रिजर्व पर्सन जो है तो वो उसको म्यूजिक एमुलेट्स करता है। ये नॉर्मल बात है, एक्चुअली मैं भी करती हूँ, लेकिन इसमें हम ये ऐसे समझेंगे। फिर फोरसेकन फीलिंग है, वीपिंग फ्रॉम एडमोनिशन, साधा भी उसको थोड़ा सा भी कुछ समझाने जाओ तो फिर रोना शुरू हो जाता है उसका। लेकिन रोना कैसे रहेगा, वीपिंग अलोन will, सबके सामने नहीं रोना है, सबके सामने रोऊंगा तो मेरी इज्जत तो और धज्जियां उड़ जाएंगे उसकी। रिमोरोज आने लगता है उसमें, पश्चाताप आने लगता है, खुद पे गुस्सा भी बहुत आने लगता है। Anger trifles about, anger mistake about his, anger violent, पर किया कराया तो मेरा ही है, दिखाऊं किसको अब मैं, डरता है लोगों के टीजिंग से, ओपिनियन से, फियर ओपिनियन रिजेक्शन देखा हमने, तो फिर क्या करेगा नेचुरली, अभी मुझे गुस्सा है लेकिन दिखाना ही नहीं, तो what will I do, बोलो। Hello,
Anger suppressed madam.
टर्न हो जाएगा।
हम्म हम्म तो ये चला जाएगा। एलिमेंट फ्रॉम एंगर सप्रेस्ड, अंदर ही अंदर सब निगल लेगा। Elements from anger silent grief with, grief में चला जाएगा इतना ज्यादा। लेकिन सेम टाइम ये पेशेंट जो है out of ego, heedless होके, इसमें नेट्रम का भी पार्ट है तो इसलिए ये इसमें भी दिखेगा हमको, hatred person offended him, kill desire to, jealousy, cursing, aversion certain person to, पर करेगा कुछ नहीं भाई। क्यों? क्योंकि एंजाइटी कंसाइंस है उसमें, काउर्डाइस है, लगता तो है पर हिम्मत नहीं है इसमें। अब इतना करने के बाद, इतना सब होने के बाद, उसको सब खुद पे आने के बाद, अब इसकी नाव जो है वो डगमगाने लगती है, उसमें anxiety, fear starts creeping inside. अब तक मैं जो चल रही हूँ वो समझ में आ रहा है आपको?
Hello, okay,
जी ma'am.
Yes ma'am, yes.
हाँ, तो फिर एंजाइटी शुरू हो जाती है इसकी। कैसे कैसे बढ़ता है आदमी, हम लोग भी हमारे लाइफ में समझना तो बहुत जरूरी हो जाता है। Anxiety anticipation from an engagement. तो what is engagement? तो this is engagement is a period between declaration of acceptance of proposal of marriage and marriage itself. तो क्या रहता है, ये जो पेशेंट थी अपनी, थोड़ा हम कोरिलेट करें तो ये भी हो सकता है कि उसको गांव जाना नहीं था, और बाद में मैंने उसको जब पूछा था तो मैके जान, जाना को कुछ प्रॉब्लम है? नहीं नहीं, बोले मैके तो मैं जा सकती हूँ। क्यों? क्योंकि वहां पे ओपिनियन का उसको डर नहीं था। तो जो नया प्रपोजल अगर है, फेस्टिवल है, नई बहू है, उसको अगर दे देती है नया प्रपोजल, वो पूरा नहीं कर पाई तो फिर उसको फियर ओपिनियन रिजेक्शन आएगा, इसलिए इसकी एंजाइटी शुरू हो जाती है। Anxiety if time is set up, anxiety menses before, anxiety about family, anxiety about future, anxiety about health, anxiety of conscience. तो उसको लगने लगता है कि suspicious people are talking about me, उसको ये लगने लगता है। और ये जो है इसमें anxiety, confusion, excitement, irritability, sadness, menses before. Rubric है। तो menses क्या होता है नॉर्मली हम अगर समझे तो menses जो आता है वो एक महीने के बाद में menses आ जाता है, अगर कंसेप्ट कंसीव नहीं करता है अपना पेशेंट तो मतलब जो मैंने किया कराया था उस।
प्रोडक्टिव होना है मैडम।
हेलो,
हाँ मैडम, ये प्रोडक्टिव होना है ना menses.
हाँ, प्रोडक्टिव होना नहीं है सर, ये प्रोडक्टिव जो अगर कंसीव करता है तो that is productive. इसमें menses आ गया मतलब क्या हो गया, हाँ फेल हो गया, कि ये कह रहा है फिर पानी फिर गया उसके।
जी जी, ये फेल हो गया, फेल हो गया।
लड़की समझो एग्जाम्पल अगर हम लेने जाए तो इतना ईगो वाला बंदा है कि लड़की ने ऐसे लड़के से शादी कर ली भाग के कि जिसका तालमेल ही नहीं, मतलब मैंने जो अब तक किया था वो फेलियर हो गया।
जी
तो या फिर I P R ने बोल दिया अरे चुप बैठो, तुमसे नहीं होगा, तुमको तो पहले ही बोल दिया था ऐसा नहीं करना चाहिए था और तुमने फिर भी सुना नहीं और कर लिया, तो ये क्या हो गया उसके लिए menses हो गया। तो इसके लिए इसके पास इतने menses रिलेटेड रूब्रिक हमको देखे जाते हैं। ये हो गया एंजाइटी। फिर आते हैं फियर की तरफ। तो फियर रिजेक्शन ओपिनियन हमने पहले ही देख लिया था। तो कभी कभी hundred percent sir, hundred percent sir, वो भी बोला बोलूंगी मैं आगे।
मैडम, ये जेंट्स के लिए भी लगेगा? Hello madam, प्रणाम madam. जी मैडम, ठीक।
मैंने बोला भी है सर पहले कि कई बार अगर वाइफ अगर उसके लाइफ में मम्मी नहीं है तो वाइफ को भी वो मदर फिगर जैसा देख सकता है।
जी मैडम,
और आगे भी है सर, बोलती मैं।
मैडम
Fear rejection, fear opinion of, तो रिजेक्शन ये काफी बार देखने को मिलेगा छोटे बच्चों में कि कोई टीज कर रहा है तो भी, या not accepting, उनका जो भी है जो एक्सेप्टेंस नहीं है तो वहां पे भी उनको रिजेक्शन फील मिल होगा।
thank you.
Then fear alone of being night in, fear of cancer. तो कैंसर का मेटाफर क्या लेंगे, it is a incurable disease. Disease हो सकता है या एक पेनफुल सफरिंग हो सकती है कि जिसका एंड जो है वो डेथ है।
ये श्योर शॉट मुझे मालूम है डेथ इसका एंड है, लेकिन वो मुझे सहना है, मैं बोल भी नहीं सकती और कर भी नहीं सकती। तो this is fear cancer of fear disease of impending incurable, fear of failure, fear happen something with, fear strangers of, fear new enterprises of undertaking. अभी मैंने एक गड़बड़ तो कर दी और अभी फिर नया मैं कुछ ले लूंगी, पहले ही मैंने अनयूजुअल रिस्पॉन्सिबिलिटी उठा ली है, और अगर फिर मैं न्यू कुछ करने जाऊं और फिर मैं अपने मुंह पे गिरूंगी तो सोचो फिर मेरे को और लोग कितना बोलेंगे। तो ये मेरे दिमाग में अगर चीज आती है तो मैं नया कुछ करूंगी ही नहीं ना, तो वहीं पे उसको डर आने लगता है। तो अभी जब सब मेरे अंदर इतने डर आ गए हैं, मेरे अंदर इतना फियर आ गया है, तो क्या होगा अभी आगे मेरा, बोलो मेरा कॉन्फिडेंस बढ़ेगा कि कम होगा? हेलो,
मैडम।
कम होगा।
हाँ डेफिनेटली।
कम होगा।
तो यहाँ पे अपने जो रूब्रिक्स आते हैं, जो अपना पेशेंट था यहाँ पे थोड़ा बहुत कि confidence want of self confidence है, टिमिडिटी पब्लिक अबाउट अपीयरिंग है, then four second feeling है, stranger presence of stranger aggravation है, कॉन्सेंट्रेशन डिफिकल्ट स्टडिंग वाइल है इस। तो यहाँ पे और एक रूब्रिक में बोलना भूल गई आपने आप लोगों को कि looked at can not bear to be looked at. मेरा पेशेंट मेरी तरफ देख नहीं रहा था, मैंने बोला है वॉइस नोट में, इधर उधर या हस्बैंड की तरफ देख रहा है, क्योंकि उसमें वो कॉन्फिडेंस नहीं है कि मैं कॉन्फिडेंट अगर डॉक्टर बात कर रहा है तो उसके आंखों में आंखें डाल के बात करूँ। तो this is looked can not bear to be looked at. तो फिर कैसा रहता है ना, ह्यूमन बीइंग जो है ना उसमें कंपेंसेटरी मैकेनिज्म है, either it could be on physical level और मेंटल लेवल। अभी मेंटल लेवल पे तो इसके बारह बज गए, लेकिन इस पे तो छुटना नहीं, अपने को आगे तो बढ़ना है। तो कंपनसेटरी मैकेनिज्म इसके लाइफ में क्या है अपने ए एम एन पेशेंट में, love love with the wrong person. अभी जहां इधर नहीं मिल रहा है तो वो दूसरी जगह ढूंढने लग जाएगा। प्लीजिंग डिजायर टू प्लीज, जैसे ये अपने पेशेंट उसका बचपन में मम्मी से नहीं मिल रहा था उसको फोकस, तो पापा की तरफ बढ़ रही थी, पापा से प्यार पाने की कोशिश कर रही थी, वो डोमिनेट कर रहे तो भी उनसे प्यार पाने की कोशिश कर रही थी। फिर दूसरा ये एडाप्टेशन है इसका, quarrelling aversion to, then antagonism with herself, उसके अंदर ही उसके उसके आत्मद्वंद्व शुरू हो जाते हैं। फिर आगे बढ़ बढ़ेगा तो फिर उसमें आएगा होम सिकनेस। अभी होम सिकनेस is क्या, होम मतलब जहाँ पे मैं कंफर्टेबल हूँ। तो ये अपना पेशेंट का मैंने पहले ही बोला है आप, आपको कि सब मदर के आसपास रिवॉल्व होता है। तो इसके लिए होम सिक क्या होगा कि जहाँ पे उसकी जो मदर फिगर है, जहाँ से उसको प्यार मिल रहा था, वो जहाँ पे मिलेगा, वो जो जगह है वो उसके लिए होम सिकनेस होगा। तो वो ढूंढते हुए वो रहेगा। फिर फोर फोर सेकंड फीलिंग है उसमें, सबने छोड़ दिया मैं अकेला हो गया।
Company aversion to alone ameliorates main, खुद में ही अभी खोने लगता है। तो अभी कैसे आगे बढ़ते हैं हम लोग अपने भी लाइफ में, अगर हम लोग एक बार नहीं रुके तो कैसे बढ़ सकते हैं। अभी ये यहाँ तक आया, अगर यहाँ पे भी मेडिसिन नहीं मिलता है तो फिर ये आगे चल के जाएगा इंडिफरेंस में। इंडिफरेंस एवरीथिंग टू, ये उस चीज से मुझे पहले फर्क पड़ता था, अभी फर्क पड़ना बंद हो गया है। Indifference joyless, indifference pleasure to, indifference about his recovery. अभी इसमें भी तीन इंडिफरेंस अबाउट his recovery में तीन ड्रग्स है, आर्सेनिक है, ए एम एन है और सी सी है। तो समझो हमारे पास ऐसा पेशेंट आता है तो हम कैसे डिफरेंशिएट करेंगे। तो आर्सेनिक बंदा जो है वो बहुत ज़्यादा पेन से लेके सेंसिटिव रहता है, तो जब उसको पेन जब वो सह नहीं सकता है, उसको सेंसिटिव हो जाता है, तो फिर वो इंडिफरेंस टू रिकवरी में चला जाता है। सर ये रहने दो आप, पहले मुझे ये पेन कम करने की दवा दो, स्टोन वगैरह बाद में देखेंगे हम लोग। और कैल्केरिया कार्ब क्या करेगा, सोशल पोजीशन का उसको रहेगा, तो सोशल पोजीशन के चलते अगर उसको लिम्पिंग हो रहा है या कुछ और प्रॉब्लम है तो मेन जो पैथोलॉजी है वो बाद में ट्रीट करना सर, पहले ये लिम्पिंग बंद करो, लोग देखेंगे तो क्या बोलेंगे कि मैं ही ऐसा चल रहा हूँ, तो ये ऐसा कैल्केरिया में दिखेगा अपने को। और अपने ए एम एन पेशेंट में क्या प्रॉब्लम होता है कि out of egotism, temerity, ardent, dictatorial elements from unusual responsibility, elements from domination के चलते, फियर ऑफ रिजेक्शन के चलते, जब ये खुद को फेल्योर समझने लगता है, मतलब उसका menses आ जाता है, यानी बाकी लोग आगे चले गए, मैं तो वहीं के वहीं रह गया, मतलब अगर रिस्पॉन्सिबिलिटी ले ली तो फिर शादी नहीं रहेगी या आगे फाइनेंशियली आगे नहीं बढ़ पाएगा, तो ये पीछे रह जाएगा, तो मतलब इसके जो रिवर्स प्रोसेस शुरू हो जाएगा। तो यहाँ पे एलिमेंट्स फ्रॉम ऑनर वुंडेड हो जाता है, फिर pities herself, suicidal disposition आता है। तो फिर बेसिकली क्या होता है, जो माँ का प्यार मेरे लाइफ के सबसे इम्पोर्टेंट चीज थी, अगर वही नहीं है मेरी लाइफ में तो जी के क्या करूं मैं। तो this is his indifference to his recovery, क्या करूं मैं जी के, इससे अच्छा तो क्या है मरना। तो अभी आगे अपना पेशेंट बढ़ रहा है, तो अब तक तो थोड़ा बहुत होपफुल था ये पेशेंट, लेकिन अभी आगे चल के ये डिस्पेयर टू रिकवरी में चला जाता है। और आगे इसका भी आगे स्टेज है उसका इम्बेटर्डनेस। तो अब तक क्या होता था, जब कभी कुछ बोल दिया रिलेटिव ने, किसी ने कुछ भी हो गया, गुस्सा आ गया, तो थोड़ा अंदर पी के फिर नॉर्मल होने की कोशिश कर, करता था। तो सर ने हमको जो केस परवीन सर ने पढ़ाई थी उसमें इम्बेटर्डनेस बताया था उन्होंने कि वो जो पेशेंट था तो पहले तो घुल मिल जाती थी, लेकिन जब ये इम्बिटर्ड में गई तो उसके बाद में उसने क्या किया, ये सब चीज़ें पैचअप करना वगैरह सब छोड़ दिया और वो उसका उसका आइसोलेट रहने लग गई।
और बात नहीं कर पाती, एवर्जन टू सर्टन पर्सन में चली जाती। फिर आगे चल के ये जाता है ग्रीफ में। तो ग्रीफ में भी उसके तीन रूब्रिक है इधर, grief silent love from disappointment. तो जैसे जैसे इसका ग्रीफ बढ़ने लगता है तो हेट्रेड या रिवेंजफुल भी हो सकता है, तो फिर ये लव रॉन्ग पर्सन में भी जा सकता है। ग्रीफ साइलेंट, बताना नहीं है किसको। ग्रीफ डायबिटीज विथ, तो डायबिटीज मतलब क्या, मिठास चले जाना, dead mother, zero nurturing person, या पर्सन होके वो चला गया है लाइफ में से, या मम्मी बिजी है उसके काम में, मगर शुगर है मेरे पास लेकिन मेरी बॉडी उसका यूज नहीं कर पा रही है, तो that is diabetes. तो this is grief with diabetes for this patient. और एक सिंगल रेमेडी रूब्रिक है इसका, deceitful grief and mortification, sorry deceitful causes grief and mortification. तो ग्रीफ एंड मॉर्टिफिकेशन अगर हम सोचे तो ये बहुत बहुत आगे की इमोश, इमोशंस है। जैसे हम थोड़ा थोड़ा इमोशंस में आगे बढ़ते हैं तो जैसे डीप डीप या ऊपर चले जाते हैं, तो ये इमोशंस अगर हम अंदर हमारे रखते हैं तो इससे हमको काफी पैथोलॉजीज होती है। कैसे होती है वो भी हम लोग आके देखेंगे। तो डिसीटफुल मतलब डिसऑनेस्ट, या ऐसा किसी ने उसको दगा दे दिया, फ्रेंड ने डिसीव कर दिया, या मदर चली गई। एक बोलना रह गया मेरा, ऐसा भी हो सकता है कि अगर मदर का एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर है तो वो भी उसके लिए डेड हो सकती है। हुँ? तो ऐसा अगर उसके आ, कोई डिसीटफुल निकला और उसको पता चला तो फिर ये पेशेंट ग्रीफ और मॉर्टिफिकेशन में जा सकता है। फिर ये आगे चल के जाएगा answering unable to answer hurt emotionally when, जब इसको इमोशनली हर्ट किया जाता है तो फिर ये सबसे बात करना बंद कर देता है। Dwells past disagreeable occurrences on evening bed in. Evening मतलब जब अभी शाम ढल रही है, जिंदगी की हो सकती है उसकी, कुछ करियर की हो सकती है, किसी भी चीज की हो सकती है। Thought persistent unpleasant thoughts haunted by, haunted मतलब उस वही वही उसके दिमाग में continue discomfort, unhappiness, disagreeable thoughts उसके दिमाग में चलते रहते हैं। Delusion he is unfit for life, मतलब उसको लगने लगता है कि मुझे माँ का ही प्यार नहीं मिला, मैं इतना फेल्योर रहा तो मैं ये दुनिया में रहने के लायक नहीं। तो यहाँ पे ये डेथ डिजायर में जाएगा। Suicidal disposition, drowning by hanging by throwing height himself from. तो जैसा अपने हमको मालूम है कि इसमें औरम है, तो cheerful alternate with sadness, cheerful death while thinking of, laughing serious matters over. मतलब death means ending of suffering. People can't honour my love, my affection, commitment, my mother can't give me love, तो death is better option than living. तो इसलिए इसको ये बेटर लगने लगता है, लेकिन वो चीयरफुली वो एक्सेप्ट करता है। तो अभी परवीन सर ने आपके स्क्रीन पे डाला है, वो आप अगर देखोगे आप लोग, सर वो पीरियोडिक टेबल का भी डाल दिया क्या आपने ग्रुप में?
जी वो भी डाल दिया,
हूँ।
डाल दिया है।
हाँ, तो पीरियोडिक टेबल की मैं मास्टर नहीं हूँ हंड्रेड परसेंट, लेकिन जो ग्रुप में सीखा था वो मैंने कोरिलेट करने का कोशिश किया है। तो सर ने ग्रुप में पीरियोडिक टेबल का एक फोटो डाला है, वो आप एक बार सर देख लेना। तो ये हम चीजें कैसे कोरिलेट कर सकते हैं, अभी जो मैंने इतना सारा आपको बताया तो वो थोड़ा जिस्ट में मैंने ये पेज पे लिखने की कोशिश की है, तो वो अगर आप समझोगे तो मतलब आपका ये ड्रग हो गया। तो ऑरम जो है ये तीनों भी मिनरल किंग है। तो मिनरल जो है तो उसका पीरियोडिक टेबल बनाया गया है। पीरियोडिक टेबल में रोज रहते हैं और कॉलम्स रहते हैं। रोज मतलब जो आड़े हैं, कॉलम मतलब खड़े हैं। तो आड़े जो रहते हैं तो उसमें हम लोग अगर ऑरम देखते हैं तो ये सिक्स्थ रो में जाता है और कॉलम इलेवन में जाता है। ये भी नहीं समझे तो ठीक है, लेकिन इतना समझो कि ऑरम क्या है। तो ये जो मैंने लिखा है वो आप पढ़ सकते हो यहाँ पे, या मैं पढ़ रही हूँ आप सुनो। World power, leader, responsibility, heavy, noble, responsibility far beyond their own task, but feel responsible for the person they lead. It may be group, it may be business, it may be organization, it may be family or whole village. मतलब ये खुद को इतना ये समझता है कि मैं रिस्पॉन्सिबिलिटी ले सकता हूँ, तो रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते लेते ये धीरे धीरे लीडरशिप में चला जाता है। तो ये जो अपना बंदा था ये अनयूजुअल रिस्पॉन्सिबिलिटी में घुस गया अभी। तो फिर ये अनयूजुअल रिस्पॉन्सिबिलिटी ले लेता है। तो यहाँ पे क्या हो जाता है कि जब कोई लेडी भी है समझो, तो वो अगर इस चीज में घुसती है तो धीरे धीरे क्या होता है, उसका फेमिनिटी जो है वो कम होने लगता है, सप्रेस होने लगता है, तो इमोशंस थोड़े कम होने लगते हैं और यहाँ पे उसमें डेवलप हो जाता है इगोटिज्म। और म्यूरेटिक क्या अगर हम बात करते हैं, अगर आप पीरियोडिक टेबल देखोगे तो एकदम सेकेंड लास्ट कॉलम में ये बैठा है। तो पीरियोडिक टेबल की कंसेप्ट ऐसी है कि अगर हम लोग जाते हैं राइट लेफ्ट में, तो लेफ्ट में मतलब जस्ट लाइफ की शुरुआत जैसे होती है उस तरह से रहता है, और राइट जो है मतलब एंड है, डिसॉल्विंग होता है। मतलब ये according to the atomic structure वगैरह के हिसाब से किया गया है उन्होंने। तो ये रफली हम लोग ऐसा समझेंगे कि लेफ्ट मतलब शुरुआत और राइट मतलब एंड। तो ये सेकंड लास्ट राइट साइड में कॉलम में रहता है, थर्ड रो में रहता है मूर। तो उसके जो क्या बोल सकते हैं हम लोग, जो क्राइटेरिया है वो ऐसे है, letting go of relationship, splitting up मतलब टूट रहा है, बैन ड्यू टू रिलेशनशिप और family, extreme right here structure starts dissolving, specially due to the disappointment, betrayal in relationships और डिपेंडेंसी। फिर उसमें आ जाता है forsaken feeling, but try to connect, her mother figure is dead or absent, betrayed or not trustworthy, doing और she mother is doing immoral activities, तो वो प्यार, वो कनेक्टिविटी यहाँ पे उसमें टूटने लगता है। लेकिन उसके साथ और जुड़ा है अपना नेट्रम। नेट्रम जो है वो रो थ्री में है और कॉलम वन में है लेफ्ट साइड में। तो इसमें क्या आता है कि जैसे जस्ट इन जस्ट जो बच्चा पैदा हुआ है उसके जो इश्यूज हो सकते हैं वो थर्ड रो में रहते हैं। जैसे आइडेंटिटी नरिशमेंट, जैसे अपना बच्चा हो गया तो उसको हम नाम देते हैं तो ये उसको आइडेंटिटी मिलती है यहाँ पे। तो जब बच्चा छोटा होता है तो उसको चाहिए क्या? उसको रिलेशनशिप चाहिए, फ्रेंड चाहिए, सिबलिंग्स चाहिए, कॉन्टेक्ट चाहिए, केयर चाहिए, प्रोटेक्शन चाहिए, नरिशमेंट चाहिए, to get his identity, to complete his structure. तो for this he want trust from the person on one whom is dependent. But यहाँ पे चीज ऐसी है नेट्रम की कि ये लॉयल में है, तो ये वन टू वन रिलेशनशिप रखेगा, जैसे बस एक सनम चाहिए। तो मूर जो है उसका नीचे मैंने लिखा है बिट्रेडेड, तो इसलिए ये जाता है ग्रिप में, ये डेवलप करता है ग्रिप। और ये जो नेट्रम है ये फुल सेंस ऑफ ड्यूटी और कंसाइंस में सब करता है, तो इसमें डेवलप होती है डिग्निटी। तो जहाँ पे आपको ये कॉम्बो मिले, एगोटिज्म भी है, डिग्निटी भी है, ग्रीफ भी है, तो वहां पे आप ये ड्रग सोच सकते हो। जैसे आज हमने देखा कि काफी रेमेडीज आई थी जो सब इसको पैरेलल चल रही थी, लेकिन ये कॉम्बिनेशन जो है इसमें ये सब कंबाइंड रूब्रिक आ जाते हैं, इसके लिए ये रेमेडी उस पेशेंट को सुटेबल रहती है। तो नेट्रम the small child, मतलब जस्ट जन्मा हुआ, मैंने जैसा आपको बोला, when get along with the aurum get suppressed under the conscience and responsibility. जैसे मैं छोटा बच्चा हूँ और मेरे लाइफ में ऑरम लाइक एक आधी व्यक्ति पर्सन आ जाता है, तो फिर वो क्या करता है, मेरा कंसाइंस मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी के मूल्य मुझे दबा देता है, तो इसलिए मैं out of that unusual responsibility ले लेती हूँ। But due to the dignity of और sorry natrum and egotism of aurum can't show his emotion. उसके इमोशन जो है वो सप्रेस करने लगता है। जैसे हमने देखा कि ग्रीफ में चला जाता है, एलिमेंट्स फ्रॉम एंगर सप्रेस में चला जाता है, तो वहां पे हमको ये इमोशन दिखती है चीयरफुल, जो हमने देखा चीयरफुल डेथ में। तो चीयरफुल जो है अगर इमोशंस के हिसाब से हम कैटेगराइज करें तो ये इंटेलेक्चुअल इमोशन है। इंटेलेक्चुअल मीन्स जो मैं सोच समझ के करती हूँ, मैं समझती हूँ कि नहीं मैं आज रोने के मूड में हूँ लेकिन मुझे नहीं दिखाना है सामने वालों क्योंकि मैं डिस्टर्ब हूँ, तो क्या करूंगी मैं चीयरफुल दिखाने की कोशिश करूंगी। तो ये पेशेंट ऐसे करना लगता है। But from the pathology we can very well understand the actual scene. तो ये मैं थोड़ा आगे बोलूंगी, इसलिए मैंने आज आप लोगों को बोलने नहीं दिया है, क्योंकि ये चीज हम समझते नहीं है बहुत बार होम्योपैथ होके भी कि पेशेंट आ रहा है आपके पास बहुत बड़ा ट्यूमर लेके, कैंसर लेके, और वो हंस रहा है, तो कैसे समझेंगे कि इसके लाइफ में कुछ प्रॉब्लम है कि नहीं। तो ये जो साइलेंट ग्रीफ जो रहता है इस पेशेंट का, वो स्टैग्नेट होने लगता है एक जगह पे। तो इसलिए ये जो है पेशेंट अपने को काफी टाइम जो है वो यूट्राइन tumours में देखा जाता है।
तो जिस्ट क्या है ऑरम म्यूर नेट का जो मैंने लिखा है वो, और इसके आप चार चीजें याद रखो। Elements from death of mother, then delusion mother is dead, elements from unusual responsibility, और दूसरा उसका constant fear of opinion and rejection. बस ये जब आपको दिखे तो आप प्रिस्क्राइब कर सकते हो ऑरम म्यूर नेट, ठीक है। तो अभी ये जो मैं पढ़ूंगी आप अच्छे से सुनो। तो मैंने ये विलियम बोरिक सर के बुक में से लिया है। तो this remedy has almost pronounced effect on female and male organs and most of its clinical application has been based thereon. Has more power on uterine tumor than any other remedy. Chronic mastitis, prolapse, cervicitis, indurated ovaries, then uterine cancer, you can prescribe this remedy, as well as in male for the oligospermia, prostate cancer, uh, orchitis, you can prescribe this remedy also. तो जहाँ पे मेल में भी ऐसे, और आजकल तो मैं देख रही हूँ मेरे ओ पी डी में कि ज्यादा प्रॉब्लम infertility के केसेस में मेल में ज्यादा आ रहे हैं। तो what is fibroid, अभी ये मैं थोड़ा किसी शायद आप लोगों में नहीं, पहले हम लोग डी डी कर लेते हैं फिर मैं ये बोलूंगी आगे का। तो डी डी जो मैक्सिमम आए थे तो लाइको का तो सर ने ग्रुप में डाल दिया है, फिर भी जो पैरेलल रेमेडीज है कुछ उसकी तो मैं वो बोलती हूँ डी डी, फिर लो हम लोग ये थोड़ा साइकोडायनेमिक करेंगे। तो ज्यादा एकदम क्लोज आ रही थी इसके कार्सिनोसिन आ रही थी। तो कार्सिनोसिन हमको मालूम है कि प्लीजिंग वगैरह में वैसे ये भी है, लेकिन कार्सिनोसिन ये जो है ये बियॉन्सी में है, नेचर लव्स में है। Elements from early responsibility, early responsibility मतलब क्या, वो सिर्फ चाय वाय बना लेगा, लेकिन अपना बंदा जो है ये अनयूजुअल रिस्पॉन्सिबिलिटी वाला है। नहीं दस साल का हूँ तो क्या हुआ, ईगो है, मैं तो बड़ा काम करूंगा, मैं तो पैसे कमाऊंगा, मैं तो भाई को बड़ा करूंगा, फॉरेन भेजूंगा, ये करूंगा, ये इसका अनयूजुअल रहता है। और कारक का जो रहता है ये सिर्फ इसको प्लीज करना है, तो इसलिए ये सिर्फ ऐसी छोटी छोटी अर्ली रिस्पॉन्सिबिलिटी लेगा। कार्सिनोसिन जो है वो फ्लैटरिंग सिड्यूसिंग बिहेवियर में, फ्लैटरिंग मतलब मेरे हिसाब से तो तलवे चाटना, खुशामदगिरी करना, तो वो ये डिग्निटी ईगोटिज्म वाला बंदा बिल्कुल नहीं कर सकता है। फिर आ, ये सेंसिटिव टू मॉरल इंप्रेशन में भी नहीं है, और मैटरनल इंस्टिंक्ट एग्जैजरेटेड में भी नहीं है। अगर हम डिक्टेटोरियल और ईगोटिज्म का कॉम्बिनेशन करते हैं तो उसमें कार्सिनोसिन, इग्नेशिया एंड सेपिया ये एब्सेंट है, मतलब ये यहीं पे आउट हो जाती है, ठीक है। सेकंड, ज्यादा लोगों के आए थे नेट्रोम्यूर, तो नेट्रोम्यूर वाले के लिए भी हार्टली कॉन्ग्रेचुलेशंस, आप काफी नजदीक थे, लेकिन ये थोड़ा कॉम्प्लिकेशन नहीं समझ पाए थे। तो नेट्रोम्यूर से हम लोग डी डी कैसे करेंगे कि एलिमेंट्स फ्रॉम ऑनर वुंडेड, तो ऑनर वुंडेड और साइलेंट ग्रीफ में ये रहता है, लेकिन ऑनर वुंडेड होने के बावजूद ये नेट्रोम्यूर जो है ये क्या रहता है कि ये कब उसका प्रॉब्लम होता है, जब उसकी डिग्निटी हर्ट होती है, ये अफेक्टेशन में भी रहता है। और इसको ज्यादा डर किस चीज का है, फियर बिट्रेयल का डर है इसको।
बल्कि अपने एएमएन पेशेंट को फियर ऑफ रिजेक्शन है, फियर ऑफ ओपिनियन का डर रहता है। नेट्रम्यूर हार्मोनी डिजायर में भी है, पैथेटिक कंडीशन में भी चला जाता है, और जब पैथेटिक कंडीशन में चला जाता है तो वहां पे उसका ये सिक्रेटिव नेचर भी टूट के वो नेकेड इन बेड भी हो जाता है। लेकिन ये आखिरी तक टूटता नहीं, ये सब संभल संभल के ही सब बॉडी में जमा करके पैथोलॉजी क्रिएट करके आगे बढ़ जाता है। ये डिल्यूजन निग्लेक्टेड में है, डिल्यूजन मदर डेड में है, और लास्ट में जब ये जाता है तो answering unable to answer when hurt emotionally में जाता है। और दूसरा अपना बहुत करीब था Aurum मेट, Aurum मेट तो इसमें नहीं था। सर ने जब केस लिया था तो हम लोग भी क्रैक नहीं कर पाए थे, लेकिन हम लोग नेट्रम्यूर और Aurum मेट तक पहुंचे थे, कंबाइन नहीं कर सके थे हम लोग भी। तो ये जो है Aurum मेट, ये बहुत ज़्यादा स्टैंडर्ड हाई गोल उसके सेट करके रखता है, उसके कैपेसिटी के ज़्यादा कर लेता है वो, और उसमें वो अव्वल रहने की कोशिश करता है। लेकिन जब नहीं कर पाता है तो फिर फेल्योर होने के बाद खुद को रिप्रोच और डिस्पेयर में चला जाता है। लेकिन ये जो है इसको टैलेंट तो है पर एम्बिशन इतना नहीं है, एम्बिशन इंक्रीज में है और मुरनेट, लेकिन इसका लाइफ का एम्बिशन अलग है, Aurum मेट जैसा नहीं है। इसका लाइफ का एम्बिशन क्या है, मदर फिगर पाना इसका एम्बिशन बन जाता है। तो because he is an anxiety family about and fear opinion, घर में माँ बनना चाहता उसके एम्बिशन है। फिर लैक ह्यूमैनियम में भी आपको elements from neglected by mother दिखेगा, लेकिन उसका जो रिएक्शन है वो anger, irritable towards mother and detach रहेगा। सैक्रम में भी आपको दिखेगा डेल्यूजन निग्लेक्टेड, लेकिन उसका जो रिएक्शन है वो carried desire to be carried and cares में है। सीपिया जो है वो पैथेटिक है और इंडिफरेंस और पुअर में चली जाती है। स्टेफिसैग्रिया काफी लोगों का आया था, लेकिन स्टेफिसैग्रिया जो है वो सेल्फ डिनाइल में, दूसरों को आगे करके खुद पीछे रह जाएगा, लेकिन उसकी एम्बिशन वो पाके रहेगा, कुछ भी करके सर्वाइवल होके या कुछ भी करके, वैसा अपने पेशेंट में अपने को कहीं भी नहीं दिखाता। इग्नेशिया किसी किसी का आया है तो Ignatia sensitive to moral impression वगैरह वो अलग चीज है, इसका अलग हो जाता है और इसका सब मदर और फियर ओपिनियन में ही चला जाता है। सिलिशिया किसी ने लिखा था, तो सिलिशिया की तो मेरे दिमाग में नहीं आया था, लेकिन वो देखने के बाद मैंने उसका भी लिखा है। इंटेलिजेंट बंदा रहता है सिलिशिया, एम्बिशियस रहता है, इगोटिज्म में रहता है, तो इसके चलते इसको सामने वाले के जो है ना वो डेल्यूजन वर्मिन सीज और एंग्जाइटी हिमसेल्फ में है, ये अदर में नहीं है सिलिशिया। अपना ए एम एन जो है वो अदर में है, बट प्रॉब्लम क्या रहता है सिलिशिया की, कॉन्फिडेंस कम होता है, बस उसको थोड़ा सा कहीं से कॉन्फिडेंस मिल जाए तो वो आगे बढ़ जाता है। यील्ड करता है, लेकिन कब तक, जब तक उसका काम निकल ना ले या प्रॉब्लम हो। लेकिन ये आर्ग्यूइंग not arguing में है, मतलब आर्ग्यू नहीं करते बैठेगा, क्यों इनसे दिमाग लगाने का, ऐसी उसकी चीजें रहती है। बराइटा कार्ब भी किसी किसी ने लिखा है, तो बराइटा कार्ब है टिमिडिटी पब्लिक अबाउट और एलिमेंट फ्रॉम एक्स, बट ये है जो है ये element from excess parental protection में रहता है बराइटा कार्ब। तो इसका वाई क्या रहता है कि क्यों ये टिमिडिटी करता है, इसका वाई हम लोग ऐसे पढ़ा करो, यानी मैं मैं मेरा बोलती हूँ, मुझे पहले नहीं समझ में आता था, लेकिन जब मैं ऐसे पढ़ने लगी हूँ तो मेरी काफी कंसेप्ट क्लियर होने लगी है। तो इसका वहाँ क्या रहता है बराइटा का कि delusion laughed and mocked at being रहता है, स्पाइनलेस रहता है, डिसगेस्ट वन सेल्फ रहता है, उसको खुद पे ही भरोसा नहीं तो वो क्या आंख में आंख डाल के बात करेगा आपको। तो इसका रिएक्शन क्या रहता है, clinging to mother, hiding, escape attempts to, ठीक है। तो अभी थोड़ा सा शॉर्ट में ही बोलूंगी, अभी बस आपका ज़्यादा टाइम नहीं लूंगी, पांच मिनट मैक्सिमम दो आप मुझे, क्योंकि ये इम्पोर्टेंट इसलिए है कि ये केस में मैं इतनी जल्दी पेशेंट के पास कैसे पहुंच गई थी, अदरवाइज भी पहुंचती थी, लेकिन ये जो थोड़ा सा साइकोडायनेमिक और हंड्रेड परसेंट ये हर जगह फिट होता है ऐसा नहीं है, लेकिन एक गाइडलाइन है हमको वहां तक पहुंचने की। तो PCOD कब होता है, तो आप अगर समझोगे लेडीज में फॉलिकल या ओवरी या जेंट्स में स्पर्म या टेस्टिस रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम आते हैं, तो मैं अगर डायरेक्ट मेरे पेशेंट को क्वेश्चन पूछती हूँ बहुत बार, या जैसे पेशेंट है उस हिसाब से उस एंगल से हम लोग अपना क्वेश्चन फ्रेम कर सकते हैं कि कहाँ आपका ईगो हर्ट हुआ, या फीमेल में हम लोग पूछ सकते हैं कि कहाँ आपका एब्यूज हुआ। Abuse could be sexual, physical, verbal, mental, कौन से भी लेवल पर का एब्यूज हो, और उसकी सेंसिटिविटी पेशेंट की, किसी किसी को गाली देके भी फर्क नहीं पड़ता और किसी को एक गाली से भी फर्क पड़ जाता है। तो जब ये ऐसा होता है तो ओवरीज क्या करती है कि उसको थोड़ा इनसिक्योर फील करने लगता है, तो वो एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन खुद पे लेने लगती है, और जब ऐसा एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन ओवरीज लेने लगती है तब उसमें ये PCOD के केसेस मैक्सिमम अब तो तेरह चौदह साल की भी लड़कियां आने लग गई है। तो ये बहुत ही वर्स्ट कंडीशन होने लग गई सेम में। और ट्यूमर जो है ये फॉल्स प्रेगनेंसी है, मतलब जो है नहीं वो पाल पाल के बैठी हूँ, जिसको जिससे मेरे को प्यार मिलना चाहिए वो नहीं मिल रहा है, तो फिर मैं जो फॉल्स प्रेगनेंसी मतलब ट्यूमर मेरे पेट में, मतलब बोरिक सर ने तो ऐसा लगा है लिखा है कि यूट्रस के बराबर का ट्यूमर ये रेमेडी से क्लियर हुआ था। तो अब हम लोग थोड़ा सा PCOD में जाएंगे। तो PCOD में क्या रहता है, जैसे मैंने बोला कि जब ईगो हर्ट हो जाता है तो कुछ भी चीज हमारी लाइफ में एक लेवल में बैलेंस चाहिए। जब ये मॉर्बिड हो जाती है, प्यार हो या नफरत हो, तो that causes poison for our life. तो आजकल क्या हो गया है कि बहुत ज्यादा मॉडर्नाइजेशन हो गया है, तो मैं मेरा करियर बनाऊंगी, तो लेडीज क्या करती है, खुद को आउट ऑफ लिमिट स्ट्रेच कर देती है। तो इसके वजह से क्या होता है कि उनके मस्कुलाइन हार्मोन जो है वो बढ़ने लग जाते हैं लाइफ उनके बॉडीज में। और या तो फिर मैंने जो पहले बोला था कि एब्यूज के वजह से, या तो फिर ऐसा भी रहता है कि एवर्जन टू बीइंग फीमेल। तो अगर मेरे घर में ही ये चल रहा है कि भाई को अलग ट्रीटमेंट है, मुझे अलग ट्रीटमेंट है, तो नेचुरली वो मेरे में आ जाएगा कि काश यार मैं लड़की नहीं होती, लड़का बन जाती तो कितने ऐश करती भाई जैसे। तो इसके वजह से भी हो जाता है। या डिसगस्ट, तो डिसगस्ट मेरे पास तो, और प्रॉब्लम ये हो गया ना कि बहुत जल्दी menses आने लगे आजकल, आठ दस साल की भी लड़की आने लगी, तो वो लड़की से पहले ही मम्मी का चेहरा इतना खराब रहता है ना कि देखो ना मैडम कैसा गंदा हो गया, और वो वर्ड भी कुछ का कुछ यूज करते हैं। तो ये जो डिस्गस्ट है ये अगर आता है तो भी ये प्रॉब्लम शुरू हो जाती है। तो फिर मेरी ये हम्बल हम्बल रिक्वेस्ट है, हम लोगों को भी लड़कियां हैं तो अपनी लड़कियों को मॉडर्न बनाओ, लेकिन ऐसा आउट ऑफ दिमाग में उनको कुछ भी मत बिठाओ ताकि वो ऐसा जो प्रॉब्लम्स है वो फेस कर सके। और अगर PCOD बैठता है तो infertility आगे जाके आना ही है उनको। और मैं मेरे पेशेंट को भी टाइम देती हूँ, ये थोड़ा लगा तो सोशल सर्विस समझो, मैं टाइम देती हूँ उनको, समझाती हूँ ये करना चाहिए, तो अपने बच्चों को समझाना चाहिए हम लोगों ने कि this is a healthy and physiological process, तो एक्सेप्ट हिम। मेरे लैंग्वेज में मैं कैसे समझाती हूँ पेशेंट को, ये एक टाइप का सर्विसिंग है, जैसा आपका गाड़ी खराब हो गया तो आपको सर्विसिंग को जाना पड़ता है, तो ऐसा अगर सर्विसिंग आपका बॉडी का हमेशा नहीं।
आपका आवाज चला गया मैम। जी आ, मेरी आवाज आ रही है? प्लीज बताइए।
जी सर आ रही है।
आ रही है।
आ,
मैम का फोन आया गया शायद।
जी, कैसा लग रहा है आज सभी को?
सर सबसे पहले तो सभी तो
बहुत अच्छा सर।
बढ़िया।
सुपर।
कुछ ये
इसकी रिकॉर्डिंग सर यूट्यूब पे जल्दी डालिएगा, फिर से सुना जाएगा सर।
वरुण सर,
कई बार सुनेंगे तब और अच्छा रहेगा सर।
आई के फैमिली के जितने भी सभी मेंबर्स है ना, ये आज पता नहीं माधुरी मैम का फर्स्ट वीसी में भी सरप्राइज था और सुन रहा हूँ सुन रहा हूँ सुन रहा हूँ और हर मेंबर से ये वीसी ना पांच बार जरूर सुने, ग्रुप पे भी आएगा, यूट्यूब पे भी आएगा, है ना, क्योंकि इतना इजी नहीं है। उनका हार्ड वर्क मैंने आज आज देखा। <laughs> इतना इजी नहीं होता। ठीक है, रेमेडी क्रैक,
एक बार में ये डाइजेस्ट नहीं होगा, एक बार में नहीं आएगा सर, एक बार बार सुनना पड़ेगा।
हाँ, रेमेडी चार पांच रूब्रिक लगा के रेमेडी क्रैक करना वो इजी है, लेकिन इतना वो टोटली वो आज उन्होंने इतनी जर्नी डीपली है ना, हर कोई ना प्लीज सभी ना पांच बार सीखे। और मोर नेट कभी मैं भी आज ऐसे नहीं परवीन सर से मैंने भी सीखा है, <laughs> लेकिन मैं आज दोबारा सीख रहा हूँ। इतना इजी नहीं है, एक बार सीख लिए तो हाँ मैं सीख गया है ना। तो <laughs> हर किसी को सच में thank you Madhuri ma'am, thank you.
First time सुन रही, पहली बार मेरा ये है।
और सरप्राइज हर कोई कोई ठीक है पेड़ वाले नहीं हो गए यहाँ पे, ठीक है वो अलग बात है, लेकिन ये सच में सभी ना बार बार सुनिए, बार बार सुनिए, है ना।
जी
Thank you, thank you, okay.
हाँ सर, मैं बोलूँ क्या थोड़ा, अभी मेरा थोड़ा ही रह गया है, वो फिनिश करती मैं।
जी जी जी
Welcome ma'am.
Thank you so much. हाँ, तो हाइपरप्लेजिया था अपने पेशेंट में। तो हाइपरप्लेजिया कब होता है, तो ये सब चीजें देखना है, इसलिए हमको इन्वेस्टिगेशन करना ही है, तब हम लोग आगे बढ़ सकते हैं, तो और अच्छे रिजल्ट्स दे सकते हैं हम लोग। तो बीइंग फीमेल आप प्राउड फील करो, और ये भी चीज याद में रखो कि अपन मेल और फीमेल एक दूसरे को ये एक्सचेंज नहीं कर सकते, कोई किसी की जगह नहीं ले सकता है, हर एक अपनी अपनी जगह पे ठीक है। वो जो बनाया है भगवान ने वो हंड्रेड एंड वन परसेंट अच्छा बनाया है। तो ये आप लोगों को सभी सभी से भी ये रिक्वेस्ट है कि कन्फ्लिक्ट्स जो है, जो थर्ड थर्ड आई प्रिस्क्रिप्शन में मनोज अपने मयूरेश सर ने भी लिखा है, फॉरगिव एंड फॉरगेट। तो मैं उसमें एक ऐड करना चाहूंगी कि don't keep negative emotions in yourself, नहीं तो पेशेंट के लिए तो हम होम्योपैथ है, लेकिन हमारे लिए कोई नहीं रहेगा, तो इसलिए हमको भी डिसीज नहीं होना है, इसलिए कूल एंड काम रहना है। दूसरा, हम लोगों को काफी बार, अच्छा हाइपरप्लेजिया पे बोल रहे थे हम लोग, हाइपरप्लेजिया मतलब न्यूट्रिशन नहीं मिल रहा है, इंडोमेट्रियल का जो न्यूट्रिशन है वो एंडोमेट्रियम से मिलता है, तो उसका अगर थिकनेस बढ़ जाए तो उसको हाइपरप्लेजिया बोलते हैं। तो ये क्यों होता है? दो कॉजेस है, या तो न्यूट्रिशन नहीं मिल पा रहा है या वो दे नहीं पा रहा है। अगर मैं फील कर रही हूँ कि मैं जो देना चाहती हूँ नहीं दे रही हूँ, तो मेरा एंडोमेट्रियल थिकनेस बढ़ेगा, तो इसका आउटपुट रिएक्शन क्या रहेगा कि shedding of blood, excess bleeding होगा, जो ये पेशेंट में हो रहा था। तो ब्लड सिंबलाइजेस the love, जो लव केयर नहीं मिल रहा है वो जब जा रहा है तो उसमें हाइपरप्लेजिया आएगा। Then cyst भी काफी पेशेंट्स के आते हैं, मेरे cysts भी अच्छे हुए काफी पेशेंट के, तो काफी बार ऑपरेट करना सजेस्ट कर देते हैं, काफी बार cysts के साथ फिर एक फेलोपियन ट्यूब भी चली जाती है पेशेंट की। तो इसका मेटाफर ये है कि running the old painful stories in your mind, specially the one which you have got hurted. तो ये जब हमारे दिमाग में कंटिन्यू चलता रहता है तो फिर हमको ये cysts डेवलप होने शुरू हो जाते हैं। फिर ल्यूकोरिया के भी काफी केसेस आते हैं अपने पास। तो ल्यूकोरिया के दो कॉज मैंने मेरे और मेरा ना अभी मैं पढ़ने के बाद अगर जी पी का भी पेशेंट है तो थोड़ा मैं ये आउट ऑफ क्यूरियोसिटी अभी करने लग गई हूँ, उसको प्रॉब्लम जो भी है तो ऐसा है क्या, उसको भी मजा आता है, मुझे भी मजा आता है। तो ल्यूकोरिया में जब देखूँ ना तो एक्सेस सेक्सुअल डिजायर अगर है वो लेडीज में तो भी ल्यूकोरिया होता है, या एंगर टू अपोजिट सेक्स है तो भी ल्यूकोरिया होता है।
तो पहले तो नहीं आती थी, लेकिन अभी अनमैरिड गर्ल्स भी आ रही है। तो अनमैरिड गर्ल का या तो फादर रिलेटेड इशू होगा या ब्रदर रिलेटेड इशू होगा कि जो उसको जो करना चाहिए वो करने नहीं दे रहे, तो भी उसको ल्यूकोरिया हो सकता है। और स्पेशली मेरे यहाँ मैंने देखा है कि ड्रंकर्स लोगों की जो वाइफ्स आती है उनको बहुत ज़्यादा गुस्सा रहता है हस्बैंड के प्रति, मारता है, ठोकता है या पीता है या पैसे नहीं देता है, तो उनको भी ल्यूकोरिया की काफ़ी केसेस है। तो जैसे मैं टच नहीं बोलता तो उसको मैं बोलती हूँ तुम बोलो ना बोलो, प्रॉब्लम तो है, उसको समझता है कि मैडम को तो समझ गई गड़बड़। और अगर मैं देखूँ तो मेल और फीमेल दोनों में ही देखती हूँ मेरे ओ पी डी में, तो ओलिगोस्पर्मिया की केसेस ज़्यादातर आती है या तो इरेक्टाइल डिसफंक्शन ई डी जिसको बोलते हैं। तो एक छोटा सा केस मैं बोलूँगी आपको, मेरे पास लास्ट वीक आया था। तो ये जो थे ये फिफ्टी इयर्स के मेल थे, ये एक्चुअली अगर मेरे से तो उम्र में काफ़ी बड़े हैं, लेकिन उन्होंने कहीं से मेरा नाम सुना होगा तो आके बैठे। तो मैं वेटिंग में उनको देख रही हूँ, मैं पेशेंट चेक कर रही हूँ, मेरे ओ पी डी बाहर भी वेटिंग में पेशेंट थे, तो वो तीन चार बार अंदर बाहर अंदर बाहर आके गए। तो मेरे को लगा शायद ये किसी की वेटिंग कर रहे होंगे। तो मेरे जब खत्म हो गए सब पेशेंट, तो पेशेंट अभी ये मैं रेमेडी आपको बोलना है, हाँ, इसलिए ध्यान से सुनो आप लोग, आ जाएगी ये रेमेडी, ये रेयर नहीं है। तो फिर वो अंकल सब पेशेंट खत्म होने के बाद अंदर आ गए। अंदर आने के बाद एकदम ऐसी सोबर स्माइल दी उन्होंने मेरे को। तो फिर मेरे समझ में नहीं आया, तो फिर मैंने बोला हाँ बोलिए अंकल। तो बोले कमज़ोरी है मैम। फिर मैंने सोचा ये मेरे से उम्र में बड़े हैं, बोल नहीं पाएंगे। तो मैंने बोला ठीक है, तो आप क्या करो अंकल, उधर से जाके, मेरे हस्बैंड भी डॉक्टर है तो उनको जाके दिखा दो। तो नहीं बोले आपसे ही बात करना। मैंने बोला ठीक है फिर बोलो। और ये एक बात करना है, आप जब ऐसे infertility की केसेस से बात करते हो तो कॉन्फिडेंटली बात करो, आंखें में आंखें डाल के बात करेंगे तो वो भी बेचारा आपको बोलेगा, आप भी शर्माओगे वो भी शर्माओगे, तो बात कहीं की कहीं चली जाएगी। तो फिर मैंने बोला हाँ बोलिए अंकल, ये आपको प्रॉब्लम कब से है? तो फिफ्टी इयर्स मेल है, उसको ई डी की प्रॉब्लम है। तो पहला क्वेश्चन क्या रहेगा बोलिए आप लोग? हेलो, क्या आना चाहिए हमारे दिमाग में फटाक से?
कब कब से है?
No
Relation between husband and wife.
No, हाँ,
आपको किसी से जो एक्सपेक्टेशन है वो नहीं मिल रहा है या फिर कुछ।
नो नो, यहीं पे हम लोग गड़बड़ कर रहे हैं, इसलिए मैं आज थोड़ा बोल रही हूँ, सॉरी अगर किसी को मैं हर्ट कर रही हूँ, लेकिन मेरा पर्पस सिर्फ मोटो यही है कि पढ़ो हम, पढ़े हम लोग। तो पहला क्वेश्चन हमारी केसेस में अगर ल्यूकोरिया है, वजाइनल ईचिंग है या ई डी का पेशेंट है, तो हंड्रेड परसेंट आपको शुगर पूछना है patient. Even twenty five years thirty years male भी आते हैं मेरे पास, तो वो शुगर डायग्नोस हुए हुए रहते हैं, उनको मालूम ही नहीं रहता है, उनको इतना ये है ही नहीं कि ऐसा हो सकता है मैम। तो मैं बहुत बार चेक कराती हूँ तो उनका शुगर लेवल बहुत ज़्यादा हाई हो जाता है। तो जब ये शुगर लेवल हाई होता है अपने ब्लड में, तो नेचुरली उनकी जो ब्लड वेसल्स है वो बराबर काम नहीं करती है, तो ये उनको प्रॉब्लम आता है। तो फिर मैंने अंकल को क्वेश्चन पूछा, अंकल आपको शुगर है? तो अंकल थोड़ा चौंक गए, थोड़ा एम्बेरस थे, ऑकवर्ड थे, बोले हाँ मैडम। मैंने बोला फिर कब से? तो बोले छः सात महीने हो गए। और फिर मैंने बोला फिर ये कमजोरी कब से? तो बोले ये भी आठ दस महीने हो गए। तो मैंने बोला अंकल ऐसा लग रहा है आपको कि ये और ये साथ में ही हो रहा है? तो बोले हाँ मैडम। तो फिर मैंने अभी यहाँ पे ई डी या ओलिगोस्पर्मिया के केसेस है तो क्या आपके दिमाग में आना चाहिए, वैसे उस तरह से उनको थोड़ा एक्सप्लेन किया, कैसे किया वो भी बोलती हूँ आपको। फिर मैंने बोला अंकल कैसे रहता है ना कि जब आपके और आपके वाइफ के या आपके पार्टनर के रिलेशंस जो है वो ठीक नहीं रहते हैं, या आपको उसकी कुछ चीज़ ऐसी लगती है कि जो बहुत दिल को छू जाती है, हर्ट कर जाती है, तो आपको ये प्रॉब्लम आती है। तो ऐसा कुछ है, इतना मैंने जस्ट बोला। और जब आप क्वेश्चन पूछ रहे हो तो बहुत ज़्यादा सेंसिटिवली पूछो, तो उनके आंखों में वो बाहर निकलना रह गया था। तो फिर बोले हाँ मैडम, अभी आपसे क्या छुपाना ना, क्या प्रॉब्लम है, मेरी जब से शादी हो गई तब से मेरी वाइफ जो है ना बहुत सस्पिशियस है, बोले हमेशा हमेशा मेरे पे शक करती है। तो पहले तो जवान था तब तो मैं कर भी सकता था, फिर मैंने किया नहीं है मैडम, लेकिन अभी तो मैं बुढ़ा हो गई हूँ, बच्चों की शादियाँ हो गई है, अभी तो कुछ चांस भी नहीं है बोले। और फिर भी ये इतना ज़्यादा शक करती है कि पूछो मत, बीच में ये प्रॉब्लम किसको बताऊँ मैं, किसी को नहीं शेयर करता। तो फिर मैंने क्या किया कि ऑनलाइन मेडिसिन मंगाई थी, तो उसने देखी मैं ले रहा हूँ, तो फिर तुरंत बोली क्यों ले रहे हो दवा, कहीं बाहर जाना है क्या तुमको? तो फिर बहुत ज़्यादा सेंसिटिव थे, थोड़े रिलैक्स होने दिया। फिर मैंने अगला क्वेश्चन पूछा, फिर अंकल ये अगर पहले से चल रहा था तो आपने डिवोर्स क्यों नहीं लिया, वो क्यों नहीं सोचा आपने? तो क्या बोले, बोले हम डिवोर्स क्या लेने का, शादी हुई तो बच्चे भी हो गए, तो अभी मन में तो बहुत आता है, पर क्या करूँ ना, बच्चे भी है और ऊपर से ये भी आता है दिमाग में समाज क्या कहेगा, तो ये सोच के चुप हो जाता हूँ। उसका तो मैं क्या बोलता बोलता हूँ, बोले मैडम कभी अगर वो गुस्सा हो गई, मेरे से नाराज हो गई तो खाना भी नहीं बनाती। तो फिर मैं घर गया तो गुस्सा भी नहीं करता, कुछ भी नहीं करता, अभी मेरा बिस्तर लगाता हूँ और सो जाता हूँ मैं। तो फिर मैंने अंकल को बोला अंकल इतना तो मैं नहीं सोऊंगी बाबा, मैं तो गुस्सा हो जाऊंगी, आपको नहीं आता गुस्सा, थोड़ा उकसाने का भी कभी कभी जरूरत पड़ी तो पेशेंट को। तो बोले अंकल बोले हाँ मैडम गुस्सा तो बहुत आता है, फिर एक आध दिन अगर बहुत ज्यादा हो गया तो फिर उसको इतना पीट लेता हूँ मैं कि पूछो मत। और उनका कंट्रोल्ड वीपिंग था। तो किसी के दिमाग में आया मेडिसिन?
Staphysagria.
No no ma'am.
Staphysagria.
और एक पूछा था, ये बोलूंगी तो बोल दूंगे आप medicine. No ma'am, this is Ignatia. Elements from embarrassment था, एम्बेरसमेंट तो नहीं कंसिडर कर सकते ऑब्वियसली, मैं फीमेल डॉक्टर से बात
Anger anger Taciturnity आएगा ना?
Yes sir, anger with taciturnity, elements from quarrelling, elements from reproaches, fear social position. अभी वाई देखो ना, अभी हम वाई पे बात कर रहे हैं तो वाई सोचो ना आप, एक तो बच्चों का था और एक फियर सोशल पोजीशन था और एक उन और डेफिएंट था। पहले तो चुप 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 सह लेता है और कभी अगर दिमाग सटक गया तो फिर मार भी पड़ती है वाइफ को, तो this is defiant nature. और फिर मैंने उनको ये भी सिटी क्यों पूछा था कि बच्चे गलत करे वो करे तो आपको गुस्सा आता है कि आपको पसंद नहीं क्या चोरी वगैरह ये, तो हाँ बोले तो that is sensitive to moral impression. तो अभी तो काफी बाकी है लेकिन अभी बहुत हो गया आज के लिए इतना, आप बचा लो, फिर अपनी आप, हम लोग आगे बात करेंगे। तो this is all from my side. फिर से मैं मेरे एक मेंटर्स के बहुत बहुत दिल जान से मैं उनको thank you बोलना कहूँगी, क्योंकि ये चीज़ें ना मुझे बहुत सेटिस्फेक्शन दे रही हूँ और मैं एंजॉय कर रही हूँ ये लर्निंग प्रोसेस इनके साथ। और यहाँ का जो एटमॉस्फेयर है, होमली एटमॉस्फेयर, फ्रेंडली एटमॉस्फेयर, हालांकि मेरा फर्स्ट केस था लेकिन आप सब लोगों ने बहुत अच्छा रिस्पॉन्स दिया, इसलिए आप सबका भी बहुत तहे दिल से मेरे से thank you very much. और ये मेंटर्स को भी बहुत ज़्यादा ग्रेटिट्यूड, thank you नहीं बोल सकते, वर्ड्स भी कम पड़ेंगे उनको।
Thank you madam, आपको भी बहुत बहुत thank you.
Thank you madam, lots of thank.
Thank you very much sir.
Thank you ma'am, thank you.
और तो ये मेरी तरफ से मैंने हर चीज़ कवर करने की कोशिश की, इसमें साइकोडायनामिक भी लिया, डी डी भी लिया, वाई भी लिया उसके में, तो मेरे तरफ से मैंने देने की कोशिश की। फिर भी अगर कुछ चूक गया है, गलत हो गया है तो सॉरी फॉर that. और मेंटर्स को बोलूँगी कि सर प्लीज़ मुझे कनेक्ट कीजिए अगर कुछ कहीं पे गड़बड़ रह जाता है, और कुछ ऐड करना चाहते हो तो प्लीज़ ऐड भी कीजिए।
Ma'am प्रोस्टेट वाली थोड़ा सा आपने नहीं किया डिस्क्राइब, प्रोस्टेट मेल में भी।
अभी मैम ये सब नेक्स्ट टाइम करेंगे। infertility का भी मैंने निकाला था लेकिन ये बहुत ज्यादा है, और ये भी मैंने फिर मैं ना मैं वही सोच रही हूँ ना, मैंने जब ये प्रिपेयर्ड किया ना मैडम तो दिमाग में इतनी सारी चीजें आई और मेरे को मेरे पे ही गुस्सा आ गया कि मैंने क्यों नहीं ये सब स्टोर करके रखे हैं। जैसे हम लोगों को मेरे इसमें मेरे को जो रिपीटेडली केसेस आते हैं कि रिपीटेड एबॉर्शंस हो रहे हैं किसी किसी केसेस में, या तो किसका फिफ्थ सिक्स महीने में अबॉर्ट हो जाता है बच्चा, या हाइपरटेंशन हो जाता है, या थायराइड हो जाता है ड्यूरिंग प्रेगनेंसी, जो कॉम्प्लिकेशन है वो भी मेरे केसेस बहुत अच्छे निकले हैं। लेकिन आ, मैंने रिकॉर्ड रखती ही नहीं किसी चीज़ का, तो आइंदा से मैं ख्याल रखूंगी ये चीज़ करने का। लेकिन ये अगर आपके पास किसी के पास केस है रिपीटेड अबॉर्शन का, तो इसमें मैं क्या करती हूँ कि जो मेडिसिन है पेशेंट का तो वो उसके पास दे के रखती हूँ और उसको ऑलमोस्ट एट मंथ तक वीकली वाटर डोज लेने को बोलती हूँ। तो मेरे पेशेंट एब्सोल्युटली फाइन पूरे नौ महीने कंप्लीट करके डिलीवर भी हुए हैं, जिनका प्रीवियस जो एबॉर्शन करना पड़ा था आउट ऑफ हाइपरटेंशन, बच्चा भी डेथ हो गया, तो उनका सेकेंड टाइम अगर वो कंसीव करते तो ऐसे मेरे तीन पेशेंट थे कि जिनका पूरा नाइन मंथ तक भी कंटिन्यू हुआ, बी पी भी शूट नहीं हुआ और डिलीवरी भी नॉर्मल हुआ है। तो ये काफी चीजें अभी मैं next time definitely I will try to cover all these things.
Ma'am ma'am
Welcome ma'am,
हाँ sir,
एक चीज पूछना था।
congratulation.
एक एक क्वेश्चन था बस मैम, थोड़ा बता दीजिए।
हाँ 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 हम्म।
इसमें मैम जो रूब्रिक आपने दिया सैडनेस menses बिफोर है, इसका menses बिफोर मतलब मेटाफोरिक कब लेते हैं मैम? जैसे अगर जेंट्स होता है, अगर मान लीजिए उसका जो जेंट्स होता है तो कैसे लेते हैं?
menses मतलब सर अगर कैसे हैं, आपने तय कर लिया है आपको दुकान चलानी है एक आधी, ठीक है, आपने उसके लिए सब प्रिपरेशन भी कर लिया, जो पैसे जुगाड़ करने थे वो भी कर लिया है, दुकान भी शुरू कर दी है आपने, लेकिन आपका कंसेप्शन कब होगा? जब आप पैसा कमा लोगे तब आपका फुलफिल होगा ना जो अपना का गोल था। लेकिन वही नहीं कर पाए, या दुकान शुरू करने के पहले ही कुछ उस पर प्रॉब्लम आ गई, वो बंद हो गई, तो ये क्या हो गया आपका जो किए किए कराए पे पानी फिर गया।
जी मैम जी।
This is menses for that person. तो ये ऐसे करते करते उसका वहीं पे वो ठप हो जाता है। मतलब मैं मेरे हाथ में आते आते एक आधी चीज छूट जाती है, या तो डिग्री हो सकती है, या बिजनेस हो सकता है, या पैसा हो सकता है, कुछ भी हो सकता है ऐसा सर, समझे सर?
यस मैम जी मैम, बहुत बहुत
मतलब प्रॉपर डिलीवरी नहीं हो पाई मैडम।
मैम
हाँ हाँ, डिलीवरी नहीं, कंसेप्शन नहीं हो पाया।
फेलियर होने के फेलियर होने के
अच्छा, कंसेप्शन नहीं हो पाया।
हाँ, कंसेप्शन नहीं होता है menses में, कंसेप्शन नहीं होता है sir.
जी thank ji madam, thank you madam.
ठीक है sir,
Thank you so much ma'am, very well explain.
Thank you so much ma'am,
thank you, thanks to
आप
thanks a lot sir.
all of you.
आपके नेक्स्ट
बहुत धन्यवाद
Sir मेरे तरफ से हो
सेशन का बेसब्री से
madam, thank you
गया है,
इंतजार
madam.
आपको कुछ ऐड करना है तो ऐड करो, नहीं तो वाइंड अप भी कर सकते हैं sir.
रहेगा।
Thank you ma'am.
Thank you once again to all of you. Hello Parveen sir,
Thank you ma'am.
welcome ma'am.
Thank you ma'am, thank you ma'am, बहुत बढ़िया आपने बताया ma'am.
बहुत अच्छे से सुना।
Thank you ma'am.
Thank you ma'am.
Wonderful presentation, excellent case, ma'am.
Parveen sir.
Thank you very much.
अरे Sir आपने सुना?
And very hard working, very hard working. <laughs> Yes,
Thanks a lot sir, मैं बहुत ज्यादा खुश हो गई आपका आवाज सुन के।
very hard working. Re- uh, really hi- highly
Madhuri ma'am,
Sir sir it's all because of you.
appreciable. Yeah.
और ये आज का फंडा जो था ये आपका इस्तेमाल किया सर मैंने। सर को मैंने परवीन सर को बोल दिया था ना मैं केस बोलूंगी ना किसी से ज्यादा राय लूंगी, इसमें मेरा बीस पच्चीस मिनट चला जाएगा, तो मैं जो देना पाती हूँ वो दे नहीं पाऊंगी। तो वो करते थे तो सही में लेट हो जाता था, फिर भी एक घंटा ऑलमोस्ट हो गया है, एक घंटा नहीं डेढ़ घंटा हो गया।
माधुरी मैम, आज आज के लिए ना, Madhuri ma'am आज के लिए ना आपका गिफ्ट है।
Yes, yes, yes.
दिलीप सर बोले thanks.
हाँ,
<laughs> सच में बहुत बड़ा गिफ्ट है आपके लिए।
thank you very much sir. Sir बोलिए आप परवीन सर, हो गया मेरा।
जी, तो सच में जो हमारे फैमिली मेंबर्स का रिएक्शन आ रहा है वो खुद ही सब बयां कर रहा है। सच में बहुत ही ब्यूटीफुल सेशन था और जो आपने हार्डवर्क इसके लिए किया है वो दिखता है। इसीलिए मैं बार बार हमारे रिस्पेक्टेड फैमिली मेंबर्स को पार्टिसिपेशन के लिए रिक्वेस्ट करता हूं कि सभी पार्टिसिपेट कीजिए, पार्टिसिपेट कीजिए, क्योंकि जो भी रिस्पेक्टेड मेंटर्स रहते हैं, ग्रुप मेंबर्स रहते हैं, डॉक्टर्स रहते हैं, जो भी अपना केस प्रेजेंट करते हैं तो सच में वो काफी टाइम देते हैं, काफी मेहनत करके उसको तैयार करते हैं कि आप लोगों को ज्यादा से ज्यादा बेनिफिट हो। तो अपन लोग, हम लोग जो है उसके रिटर्न में क्या कर सकते हैं कि अपना जो पार्टिसिपेशन है हम लोगों को भी देना चाहिए और उससे एक अलग अलग पॉइंट ऑफ व्यू जो है वो निकल के आते हैं, जिससे और ज्यादा बेटर लर्निंग जो है और ज्यादा अच्छी होती है। तो मैं आशा करूंगा कि आज के इस ब्यूटीफुल सेशन के बाद आप लोगों की तरफ से पार्टिसिपेशन बढ़ेगा। तो और हमारे most senior and respected mentor doctor Manoj Jaiswal sir ने हमें ज्वाइन किया, डॉक्टर दिलीप जानी सर ने हमें ज्वाइन किया। हमारे रिस्पेक्टेड मेंटर्स का हमें ज्वाइन करने के लिए बहुत बहुत आभार। और आ, हमारे respected doctor Madhuri Patil ma'am का मैं जितना भी मतलब आ, उनको जितनी भी तारीफ करूं वो कम है। बहुत ही डिटेल में आपने इस मेडिसिन को पढ़ाया है और बहुत ही अच्छे से डी डी भी किया है और आपका फर्स्ट बी सी है, कोई भी सुनने वाला ये कभी बिलीव ही नहीं करेगा कि आप फर्स्ट टाइम बी सी ले रहे हो। तो सच में मैम बहुत मजा आया और मैं बहुत खुश हूँ आज के आपके इस सेशन के बाद, और आशा करते हैं कि फ्यूचर में जो आपका एक्सपीरियंस है इन इनफर्टिलिटीज के केसेस को लेके उसके ऊपर भी नेक्स्ट बी सी हम रखेंगे। कोई बात नहीं, आपने मतलब वो रिपोर्ट्स वगैरह डॉक्यूमेंट्स वगैरह नहीं रखे हैं तो कोई बात नहीं, लेकिन एक्सपीरियंस तो सबको सीखने को मिलेगा। तो आशा करते हैं कि <clears throat> future में ऐसे ही अच्छी से अच्छी वीसीज आपकी होती रहेंगी और आपके एक्सपीरियंस से हम सभी को सीखने को मिलता रहेगा। तो deep gratitude ma'am.
Thank you to Manoj sir also and Dilip sir also. बहुत बहुत ज्यादा मैं खुश हो गई आप लोगों ने ज्वाइन किया था। और मैं मेंबर से रिक्वेस्ट करूंगी, कल भी मैंने एक पेशेंट को दिया है ए एम एन, तो अगर आपको भी कहीं मिलता है पेशेंट जो छूट रहे थे तो प्लीज प्लीज शेयर कीजिए, ऐसे ही हम लोग ग्रोथ करेंगे।
जी जी
अक्सर जो सेशन का टाइमिंग यही रहेगा कि मतलब आगे पीछे यार कोई और टाइम होती है?
मैम आप
सेशन का टाइमिंग मैम मेंटर के मतलब कन्वीनियंस के अकॉर्डिंग होती है, लेकिन हम कोशिश करेंगे कि सुबह में जब मैं welcome करता हूं तभी हम बी सी का टाइमिंग डाल देंगे अगर बी सी होगा। अगर टाइमिंग नहीं डला है तो सोचिए कि मतलब आ, बिना बी सी के ही डिस्क्लोज होगा।
तो वाइंड अप करते हैं, फिर रिकॉर्डिंग ज्यादा लंबा हो जाएगा। और इसके अलावा जो भी आप लोगों के क्वेश्चंस हैं आप प्लीज ग्रुप में डालिए। तो एक बार फिर से मैं हमारे respected doctor Madhuri Patil ma'am का बहुत बहुत आभार प्रकट करता हूं। डीप ग्रेटिट्यूड मैम, सच में बहुत मजा आया, बहुत सीखने को मिला और सभी ने बहुत एंजॉय किया। तो thank you. आज की इस बीसी को हम यहीं पर वाइंड अप करते हैं और हमारे सभी respected I H F family members का भी बहुत बहुत आभार हमें ज्वाइन करने के लिए, पार्टिसिपेट करने के लिए। आप लोग आप लोगों के पार्टिसिपेशन से ही हमारा ग्रुप जो है वो उतना ज्यादा लाइवली बनता है, उसमें डाइवर्सिटी आती है। तो thank you, thank you so much.
Sir one request करना चाहूंगी कि प्लीज प्लीज ज्वाइन कीजिए, वेबिनार है, बेसिक कोर्स है, ज्वाइन कीजिए, पैसों को मत दे।
Sir, thank you ma'am.
सर आप रिकॉर्डिंग ऑफ कर दीजिए ना।